Hello students, good morning. कैसे हो आप लोग? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। तो my self Devendra Devendra Agarwal, team में CLC Sikar. तो आपका DCM के छह छठवां पेपर आज हुआ, सिक्स पेपर, और इसमें मैथ्स का था सेकंड पेपर, ठीक है। तो इसमें टॉपिक थे आपके ट्रिग्नोमेट्री, कंप्लीट ट्रिग्नोमेट्री थी एसओटी को छोड़कर। तो चलो डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, from the top of a light house, top of a light house 60 metre high with its base at the sea level और the angle of depression of a boat is 15 degree. तो कह रहा है कि एक कोई लाइट हाउस है, है ना, और उसकी जो हाइट है वो कितनी है, 60 metre from the sea level, और जो लाइट हाउस है उससे उसका एंगल ऑफ डिप्रेशन कितना बन रहा है अपना, 15 डिग्री। डिप्रेशन एंगल मतलब अवनमन कोण, ठीक है ना। तो अब मेरी बात सुनो, ये क्या कह रहा है, नाव अपने यहां मान ली, तो इसका जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है वो कितना है, 60 डिग्री, 15 डिग्री है। तो ये एंगल 15 है, तो ये भी कितना हो जाएगा, एंगल ऑफ एलिवेशन 15 हो जाएगा बोट से। तो आपसे पूछ रहा है डिस्टेंस कितनी होगी शिप की, कहां से, from the foot of tower से लाइट हाउस। तो क्या हो जाएगा बताओ, इसको एक्स मान लें, तो क्या हो जाएगा tan 15 degree equals to 60 upon x. X का वैल्यू निकालना है तो कितना हो जाएगा 60 इंटू कॉट 15, और कॉट 15 की वैल्यू कितनी होती है बताओ, root three plus one upon root three minus one. Option number second is correct. आपने वैसे याद कर रखी होगी वैल्यू टू प्लस रूट थ्री, और टेन पंद्रह डिग्री वैल्यू क्या होती है, two minus root three. Clear है बात, चलें आगे, है ना। ये क्या है, आधार, आधार, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है देखो, the maximum value of sine x plus pi by six plus cos x plus pi by six in the interval zero से pi by two is attained at. तो एक बात बताओ, आपसे कहा जा रहा है इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है आपको, ठीक है ना, पाई बाई सिक्स किस इंटरवल में, जीरो से पाई बाई टू में। तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले दोनों एंगल सेम है, तो क्या हो जाएगी मैक्सिमम वैल्यू इसकी, साइन एक्स। सबसे पहले क्या करा जाए बताओ, बना लें इसको परफेक्ट स्क्वायर अपन, तो ये आ जाएगी रूट टू और वन बाई रूट टू से क्या कर लिया मैंने इसको multiply, sine x plus pi by six plus one by root two cos x plus pi by six, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, क्या लिखोगे इसको बताओ, ये तो sine x plus pi by six है, वन बाई रूट टू को क्या लिख लिया जाए कॉस फोर्टी फाइव, इसको लिख लेते हैं साइन फोर्टी फाइव, ये हो गया साइन पाई बाई फोर, ये हो गया cos pi by four. Clear. अब बताओ sine A cos B plus cos A sine B क्या बन जाएगा, साइन ए प्लस बी, तो x plus pi by four तो पहले से है एक एंगल, और कॉस के साथ क्या है पाई बाई फोर, तो प्लस में आ गया पाई, अच्छा ये पाई बाई सिक्स था सॉरी, है ना। तो कितना आ गया ये, ये आ गया आपका root two into sine of x plus thirty plus forty five, कितना हो गया सेवेंटी फाइव डिग्री। अब ये बताओ मेरे को, आप इसको मैक्सिमम वैल्यू देनी है ना, तो मैक्सिमम वैल्यू साइन की कितनी होती है, प्लस वन होती है। तो ये वैल्यू प्लस वन कब होगी, जब साइन के अंदर एंगल कितना होगा, ये 90 डिग्री होगा। तो ये एंगल 90 डिग्री होने के लिए एक्स की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 15 डिग्री। तो आंसर क्या आ गया अपना, पाई बाई ट्वेल्व आ गया, सही है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री।
क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या कह रहा है देखो, the expression this one is minimum when theta is equal to, theta की वो वैल्यू जिसके लिए इसकी वैल्यू एक्सप्रेशन की मिनिमम हो, तो न्यूनतम मान ज्ञात करना है, थीटा का वैल्यू कितना रहा होगा। चलो थीटा सॉरी इसका न्यूनतम मान कहां पर होगा थीटा के, है ना, तो चलो कर लेते हैं। सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा है दोनों नंबर्स कैसे हैं, पॉजिटिव, तो मैंने क्या लगा दिया इसमें ए एम जी एम, तो टू की पावर साइन थीटा प्लस टू की पावर माइनस कॉस थीटा में क्या लगाया, A M is greater than equal to G M. तो ज्योमेट्रिक मीन क्या होगा, टू की पावर साइन इंटू टू की पावर माइनस कॉस, ठीक है। तो बेस तो सेम है तो पावर्स ऐड हो जाएंगे, तो क्या बन जाएगा टू की पावर साइन माइनस कॉस बन जाएगा। अब ये बताओ साइन माइनस कॉस, अब अपने को मिनिमम वैल्यू निकालनी है, तो इसका मिनिमम वैल्यू कितना होगा टू की पावर का, इसका मिनिमम वैल्यू होगा साइन माइनस कॉस, याद आ रहा है A sine x plus B cos x की मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालते थे अपन, minus of under root A square plus B square से plus under root A square plus B square, ये तो याद आ रहा होगा। ये होती है रेंज किसकी, A sine x plus B cos x की। तो यहाँ पर क्या है, साइन माइनस कॉस है, तो इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी, कोफिशिएंट ऑफ साइन और कोफिशिएंट ऑफ कॉस के स्क्वायर का सम का अंडर रूट। तो क्या हो जाएगा, वन का square plus one minus one का स्क्वायर कितना हो गया, टू हो गया। तो इसकी जो रेंज आएगी साइन माइनस कॉस की वो आएगी माइनस रूट टू से प्लस रूट टू, तो इसकी रेंज आ रही है माइनस रूट टू से प्लस रूट टू। तो साइन माइनस कॉस की मिनिमम वैल्यू क्या होनी चाहिए, माइनस रूट टू, तब जाके ये मिनिमम एडजस्ट करेगा। तो क्या हो गया बताओ, sine minus cos equal to minus root two. तो एक काम करूं मैं, इसकी इसका एंगल निकालने के लिए क्या करते थे याद है नहीं है, थीटा निकालने के लिए ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन टाइप नंबर फाइव आपको पढ़ाई गई थी, ठीक है। तो क्या था बताओ, कोफिशिएंट ऑफ साइन और कोफिशिएंट ऑफ कॉस के स्क्वायर के सम से क्या कर दोगे आप, डिवाइड और मल्टीप्लाई। तो क्या हो जाएगा, वन बाई रूट टू से आपने कर दिया डिवाइड साइन को और कॉस दोनों को, और इधर भी कर दिया मैंने डिवाइड, एक ही बात है, या तो आप बोलो डिवाइड मल्टीप्लाई कर दिया, दोनों तरफ डिवाइड कर दिया, एक ही बात है। तो इसको आप एक काम करो, इसको लिख दो साइन पाई बाई फोर, ये हो गया sine x minus cos pi by four into cos x, और बराबर कितना है माइनस का वन। एक काम करते हैं, माइनस साइन कॉमन लेके इधर राइट में भेज देते हैं ना, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो पूरे को, तो क्या बन जाएगा कॉस ए कॉस बी, ये तो प्लस का हो जाएगा, minus sine A sine B, और cos A cos B minus sine A sine B होता है आपका कॉस ए प्लस बी। तो इसको एक बार और लिख लेते हैं अपन इधर। तो चलो क्या हो गया, cos A plus B, cos A plus B बोले तो pi by four plus x equals to बोलो कितना हो जाएगा, वन बचेगा, ठीक है। अब ये बताओ कॉस की वैल्यू वन कहां पर होती है, इवन मल्टीपल ऑफ पाई पर, तो cos x plus pi by four equals to मैं क्या कह सकता हूं, cos of two n pi, हमेशा क्या आएगा प्लस वन आएगा, तो x plus pi by four कितना हो गया अपना टू एन पाई, तो कितना आ जाएगा x equals to two n pi minus pi by four, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा होगा चेक कर लो, two n pi minus pi by four, इसका मतलब fourth quadrant, option number second आ जाएगा, ठीक है। चलें आगे, Next, each side of square subtend angle of 60 degree at the top of the tower H meter high, standing in the center of the square. If A is the angle of each side of the square, then क्या होगा? तो एक काम करो आप पहले, क्या कह रहा है, each side of a square, एक कोई स्क्वायर है और उसकी हर एक साइड सबटेंड करती है angle of 60 degree at the top of the tower h meter high standing in the centre of the square. Square के सेंटर में एक क्या है, टावर है जिसकी हाइट कितनी है, एच, और हर एक साइड क्या है, इसका एक एंगल बनाती है इसके टॉप पर, कितना, 60 डिग्री। तो मैं इस साइड को बात कर रहा हूं अभी, है ना, स्क्वायर है तो सारी साइड क्या होंगी इसकी, इक्वल होंगी। बात आ गई समझ में, सारी साइड्स इक्वल हैं। तो एक काम करूं मैं छोटा सा, यदि सारी साइड्स इक्वल हैं तो इसकी आपने लेंथ मान ली, लेंथ ऑफ ईच साइड कितनी है, ए, तो चलो माननी नहीं है, गिवन है अपने को ए दे रखी है। आप समझना ध्यान से थोड़ा सा, ये जो हाइट है इसकी टावर की, इसको ओ मान लेते हैं और इसको अपन मान लेते हैं पी। तो पी पर ये जो साइड है वो कितना एंगल कंटेन कर रही है, 60 डिग्री। समझना ध्यान से बात को, ये जो साइड है ए बी, ये एंगल कितना कंटेन कर रही है पी पॉइंट पर, पी पॉइंट हवा में है ऊपर, ठीक है, और एंगल कितना है वो 60 डिग्री। तो अब बताओ मेरे को आप, 60 डिग्री एंगल यदि कम 60 डिग्री एंगल बन रहा है तो क्या हो जाएगा, ये साइड इक्वल किसके होगी, इस साइड के, और ये एंगल यदि इक्वल है तो ये दोनों एंगल भी इक्वल इक्वल रहे होंगे, इसका मतलब ये भी एंगल कितने बचे आपके, 60 60 डिग्री। तो ये जो ट्रायंगल बन रहा है आपके सामने, कौन सा वाला, पी ए बी, ये कैसा ट्रायंगल बन गया बताओ, ये ट्रायंगल बन गया आपका इक्विलेटरल। तो ये जो साइड है यदि ए है तो ये भी कितनी हो जाएगी आपकी, ए ए हो जाएगी। अब अपन चलते हैं किस पर, इसकी हाइट के पास। तो हाइट कितनी थी इसकी, एच थी। आपसे ए और एच में रिलेशन पूछ रहा है तो कुछ नहीं करना आपको, छोटा सा काम करो आप, इसका जो बेस है, जो इसका सेंटर है, इसको ज्वाइन कर दो किससे, इसके कॉर्नर से। तो यदि ओ को मैंने ज्वाइन कर दिया ए से, तो ये एंगल तो कितना होगा, 90 डिग्री होगा, वर्टिकली खड़ा हुआ है टावर है ना सेंटर पे स्क्वायर के, तो ये 90 डिग्री का एंगल है, तो ये परपेंडिकुलर हो गया, ये बेस हो गया, ये हाइपोटेन्यूज हो गया, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा बताओ, H square plus O A का स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। आपको क्या निकालना है, रिलेशन निकालना है, तो बताओ जरा ओ ए कितना होगा, ओ ए क्या होगा, half of diagonal, half of diagonal, diagonal क्या है अपना ए सी। अब डायगोनल ए सी कितना होगा लेंथ बताओ, डायगोनल ए सी की लेंथ कितनी होगी, A B square plus B C square का अंडर रूट, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे अंडर रूट ऑफ, ये तो पता ही है आपको ए रूट टू होती है, बाकी आपको करके दिखा दूंगा ना, ए रूट टू होगी तो ए रूट टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, सही है ना। अरे ओ ए है, ओ ए क्या होगा, कोई भी स्क्वायर है यदि उसकी साइड ए है तो ये कितनी आएगी, ए रूट टू, और इसकी हाफ में आपसे पूछ रहा हूँ ओ ए, तो ये कितनी हो जाएगी, ए अपॉन रूट टू हो जाएगी, नहीं हो जाएगी बताओ। तो सीधे लिख दूं मैं, तो क्या हो जाएगा, A square by two equal to में क्या आ गया, ए स्क्वायर आ गया, तो ए स्क्वायर टू को उधर ले जाओ आप, सॉल्व कर लो, तो एच स्क्वायर बराबर क्या आ गया यहाँ से, A square by two, two को यहाँ ले आओगे तो क्या हो जाएगा, टू एच स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। तो आंसर कौन सा आ जाएगा बताओ, ऑप्शन टू एच स्क्वायर बराबर A square, option number second. चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव।
If x belong कर रहा है जीरो से टू पाई में और मॉड कॉस एक्स क्या है less than equal to sine x है, देन किस इंटरवल में लाई, किस इंटरवल में ऐसा होगा, है ना, किस इंटरवल में ऐसा होगा कि मॉड कॉस एक्स क्या होगा, लेस देन साइन एक्स होगा। तो इस क्वेश्चन को आप बजाय ज्यादा सोचने के सीधे ग्राफ से करें, ठीक है। तो देखो क्या होगा, मॉड ऑफ कॉस एक्स, पहले साइन एक्स का ग्राफ बना लूं मैं जीरो से टू पाई में, ये बना लिया जीरो से टू पाई में साइन एक्स का ग्राफ, ठीक है। अब बताओ मेरे को आप मॉड कॉस एक्स क्या रहा होगा, मॉड कॉस एक्स कुछ ऐसे रहा होगा, ठीक है ना, ये आ गया मॉड कॉस एक्स। अब यह पूछ रहा है आपसे किस इंटरवल में, किस इंटरवल में मॉड ऑफ कॉस एक्स क्या रहा होगा, छोटा रहा होगा साइन एक्स से। तो सिंपल सी बात है, आप चेक कर लो किस जगह ग्राफ, किस जगह ग्राफ, हम्म, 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 एक मिनट रुके, यस अब सही है। तो किस जगह ग्राफ अपना मॉड कॉस एक्स का कम है किससे, साइन एक्स। देखो देखना ध्यान से, ये कॉस एक्स का ग्राफ दिख रहा होगा आपको, यहां पर ये क्या है, नीचे है किससे, साइन एक्स से। साइन एक्स का ग्राफ कौन सा है, ये तुम्हें दिखना चाहिए, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा बताना। ये है ना, इससे ये जो नीचे है कॉस एक्स का मैंने वी बनाया है, वी टाइप शेप है ना, वी शेप में जो बनाया है, तो ये जो कर्व है ये नीचे है, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये वो पार्ट है जो मॉड कॉस एक्स का नीचे है किससे, साइन एक्स से। और ये इंटरवल कौन सा होगा बताओ, ये इंटरवल कौन सा होगा, ये तो होगा पाई बाई फोर, जहां पे दोनों वैल्यू सेम होती है किसकी, साइन कॉस की, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। और सेकंड क्वाड्रेंट में कहां सेम होती है बोलो, थ्री पाई बाई फोर। तो इसका मतलब पाई बाई फोर से थ्री पाई बाई फोर वो इंटरवल है जिसमें मॉड कॉस एक्स क्या रहा होगा, साइन एक्स से छोटा रहा होगा। तो कौन सा ऑप्शन टिक करना चाहिए मेरे को, पाई बाई फोर से three pi by four, option number third सही है। चलें आगे, चलो question number six, the solution of sine की पावर एट एक्स प्लस कॉस की power eight x equal to seventeen upon thirty two is. आपसे क्या पूछ रहा है, सॉल्यूशन पूछ रहा है इसका। तो पहली बात तो अपने को पावर एट दे रखी है, तो पहले अपने इसको थोड़ा सा पावर कम कर लेते हैं। आपको पता है कि sine square plus cos square याद है कितना होता है, वन होता है। तो इसको मैं लेके जाऊंगा sine square plus cos square के फॉर्मेट में। तो पहले मैंने लिखा है इसको साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर माइनस का क्या करना पड़ेगा बताओ, टू साइन की पावर फोर कॉस की पावर फोर करना पड़ेगा, इसका होल स्क्वायर बनाएंगे तो, है ना, साइन की power a square plus b square plus कितना आएगा टू ए बी, उसको कैंसिल आउट करना है तो क्या करना पड़ेगा, माइनस का टू ए बी करना पड़ेगा। अब अगेन इसके अंदर आ जाओ आप, अब साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर को क्या लिख सकते हैं मतलब अपन बताओ, one minus two sine square cos square, याद है ये नहीं है, ये याद होना चाहिए आपको इतना है ना। यदि आप JEE मेंस का पेपर देने जा रहे हैं तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए, साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर क्या होता है, one minus two sine square cos square. Sine की पावर सिक्स प्लस कॉस की पावर सिक्स क्या होता है, one minus three sine square cos square. तो ये आप कुछ चीजें बिल्कुल अपने टिप पर रखें, जब आंसर क्वेश्चन आए तुरंत अप्लाई करें, ठीक है। तो one minus two sine square cos square आ गया। अब इसको आप सॉल्व कर लो, तो बताओ क्या करें अपन इसको, पहले पहले इसको सिंप्लीफाई कर लें थोड़ा सा और, तो ये क्या आ जाएगा बताओ, इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं, a square plus b square माइनस टू ए बी यानी कि four sine square cos square और माइनस का टू साइन स्क्वायर साइन की पावर फोर कॉस की पावर फोर पहले से है। अब ये माइनस का टू है, ये प्लस का फोर है, तो ये सॉल्व कर लो तो कितना बचेगा, प्लस का टू बचेगा। तो आपके सामने कुछ ऐसा आ गया, क्या आ गया पता है, वन प्लस टू साइन की पावर फोर कॉस की पावर फोर और माइनस का four sine square cos square, ये आ गया। अब बताओ क्या किया जाए, एक काम करते हैं, इसको अपन साइन की पावर साइन टू एक्स में चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको क्या लिखा जाए बताओ, इसको लिख देता हूँ वन अपॉन एट करके और एट से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे किसको, टू को, तो ये बन जाएगा सोलह और सोलह का लिख दोगे आप टू साइन एक्स कॉस एक्स की घात चार, तो two sine x cos x whole to the power क्या हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा। माइनस में इसको क्या करा जाए बताओ, इसको लिख देते हैं two sine x cos x का होल स्क्वायर, ठीक है, सही है, इक्वल टू में चल रहा है जो भी है वो सेवनटीन अपॉन, उसकी टेंशन मत लेना, वो चल रहा है अपना राइट में, ठीक है। अब ये आ जाओ, अब बताओ ये कितना हो गया, one plus one upon eight, ये क्या हो जाएगा साइन टू एक्स, तो ये तो बन गया साइन की पावर फोर टू एक्स, और यहाँ क्या बन गया माइनस का sine square two x equal to में कितना है सेवनटीन अपॉन थर्टी टू। इसको सिंप्लीफाई कर लो आप, थर्टी टू से मल्टीप्लाई कर दो पूरे को, तो क्या हो जाएगा ये थर्टी टू से मल्टीप्लाई करने पे यहाँ तो आ जाएगा थर्टी टू, यहाँ हो जाएगा फोर, साइन टू एक्स को मान लो आप टी, साइन टू एक्स को मान लिया मैंने टी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टी का पावर फोर। ये एक काम करो आप, मैं एक बार इसको क्लियर करूं थोड़ा सा। सबसे पहले साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर का होल स्क्वायर बनाया, उसके बाद sine square plus cos square का होल स्क्वायर बनाएंगे, उसके बाद जो पावर स्क्वायर का होल स्क्वायर खोल दिया तो पावर फोर आ गई वहां से। अब मैंने क्या किया, इसको एट से मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो ये बन गया सोलह, इसको लिख दिया टू साइन कॉस का whole square, two sine A cos A क्या होता है साइन टू ए होता है, तो यहाँ से ये इक्वेशन बन के आ रही है, ठीक है ना। उसके बाद अब लास्ट में क्या कर रहा हूं, मैं कर, मैं कह रहा हूं आपसे साइन स्क्वायर टू एक्स को आप टी मान लें, ठीक है। तो साइन स्क्वायर टू एक्स को टी मानोगे तो one plus one upon eight है ना, इस वाले स्टेप को अभी मैं एक मिनट रोक रहा हूं समझाने के लिए। वन अपॉन एट साइन की पावर फोर टू एक्स है तो क्या बन जाएगा बोलो, टी स्क्वायर बन जाएगा, माइनस का क्या हो गया ये टी इक्वल टू में कितना है seventeen upon thirty two, thirty two से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा thirty two plus four t square minus का thirty two t equal to seventeen, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व करें, फोर टी स्क्वायर माइनस का thirty two t minus seventeen करेंगे तो कितना बचेगा, सोलह दूनी बत्तीस, तो पंद्रह बचेगा क्या, बिल्कुल पंद्रह बचेगा साहब, पंद्रह चौक साठ। अब क्या चाहिए अपने को, फैक्टर्स चाहिए, तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी हो गया, सिक्सटी के फैक्टर्स क्या होंगे थर्टी इंटू टू, तो ये हो जाएगा फोर टी स्क्वायर माइनस का थर्टी टी माइनस का टू टी प्लस का पंद्रह बराबर जीरो। तो देखो टू टी यहाँ से कॉमन आ गया, माइनस का वन यहाँ से कॉमन आ गया, तो अंदर क्या बचेगा टू टी माइनस पंद्रह तो टी की जो वैल्यूज आ रही हैं, टी की जो वैल्यूज आ रही हैं वो दो आ रही हैं, एक तो टी की वैल्यू आ रही है हाफ और दूसरी वैल्यू आ रही है पंद्रह बटे दो। अब ये टी क्या था अपना, साइन स्क्वायर टू एक्स था, तो साइन स्क्वायर टू एक्स की जो दो वैल्यूज आ रही हैं वन अपॉइंट टू और फिफ्टीन अपॉइंट टू, तो आप ध्यान से देखो तो फिफ्टीन अपॉइंट टू तो पॉसिबल नहीं है, साढ़े सात आ रही है, तो साइन की तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, तो साइन स्क्वायर टू एक्स की रेंज क्या होगी, जीरो से वन। साइन टू एक्स की रेंज क्या होती है, माइनस वन से प्लस वन, तो साइन स्क्वायर टू एक्स की रेंज क्या होगी, जीरो से वन होगी। तो मैक्सिमम वैल्यू इसकी जब वन है तो इसकी वैल्यू फिफ्टीन पॉइंट टू पॉसिबल ही नहीं है, रेंज से बाहर है। तो अपन किसकी बात करेंगे, सिर्फ इसकी बात करेंगे। तो बताओ साइन टू एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से प्लस माइनस हाफ आ जाएगी, या आप सीधे सीधे कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। Sine square x equal to sine square alpha याद आ रहा है, तो वन अपॉइंट टू है तो कितना एंगल होगा, पाई बाई सिक्स, तो सीधे लिख सकते हो आप इसको क्या, n pi plus minus pi by six, और पाई बाई सिक्स में टू से डिवाइड करो क्या हो जाएगा, पाई बाई ट्वेल्व, तो कितना हो जाएगा x equal to n pi plus minus one by two आ रहा है। अच्छा अंडर रूट नहीं लिया है ना, वन बाई रूट टू आना चाहिए इसका मतलब, जब रूट लोगे तो क्या हो जाएगा वन बाई रूट टू, तो one by root two value किसकी होती है, पाई बाई फोर की, तो पाई बाई फोर की वैल्यू होती है, तो क्या हो जाएगा बताओ, sine two x equal to one plus minus one by root two है ना, और plus minus one by root two मतलब क्या हो गया, plus minus pi by four, तो n pi plus minus pi by four, तो n pi plus minus pi by four, ये कौन आ गया, टू एक्स आ गया, तो टू से डिवाइड कर दो आप, तो n pi by two plus minus pi by eight, कौन सा ऑप्शन आ रहा है, ऑप्शन नंबर वन आ रहा है, चेक कर लेंगे आराम से, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या है देखो, if tan A minus B equal to one and sec A plus B equal to two point root three, then the positive values of A and B are. आसान है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप तो क्या करो बस सिंपल सा tan A minus B कितना है वन है, और tan sec A plus B कितना है root two by root three, तो इसको पहले कॉस में चेंज कर लें, तो कॉस ए प्लस बी कितना हो जाएगा आपका रूट थ्री बाई टू, और टेन ए माइनस बी कितना है वन। तो आप एक बात बताओ, प्लस वन वैल्यू टेन की किस किस क्वाड्रेंट में होती है, फर्स्ट में और थर्ड में, तो जब फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगी टेन की वैल्यू ए माइनस बी की वन, तो क्या होगी, या तो पाई बाई फोर होगी, या थर्ड क्वाड्रेंट में कितना हो जाएगा pi plus pi by four, तो कितना हो जाएगा पाई प्लस पाई बाई फोर, यानी कि फाइव पाई बाई फोर हो सकती है। और यदि मैं इसकी बात करूं किसकी, कॉस ए प्लस बी की, तो कॉस की वैल्यू किस किस क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होती है, फर्स्ट में और फोर्थ में। फर्स्ट में कितनी रही होगी, pi by root three by two है, तो कितनी हो जाएगी पाई बाई सिक्स, और फोर्थ क्वाड्रेंट में two n pi minus pi by six यानी कि छह दूनी बारह, तो कितना बचेगा इलेवन पाई बाई सिक्स। अब आप कुछ मत करो, क्या करना है बस आपको चेक कर लो क्या ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो आप चेक कर लो किन दो का डिफरेंस पाई बाई फोर या फाइव पाई बाई फोर आ रहा है, वही आपका आंसर है, है ना। तो आप चेक करोगे तो क्या आ रहा है देखो, हम्म, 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 हम्म। Seven pi by twenty four, solve कर लो है ना, thirty seven minus seven thirty upon आ रहा है, छह पंजे तीस और छह चौक चौबीस, फाइव पाई बाई फोर आ रहा है, तो दोनों का डिफरेंस कितना है फाइव पाई बाई फोर, और दोनों का सम कितना आ रहा है सैंतीस और सात कितना हो गया चौवालीस, चौवालीस बटे चौबीस कितना आ गया इलेवन पाई बाई फोर, सही है ना, नहीं है समझ में, चार से भाग दे लोगे ऊपर नीचे, सही है ना, दोनों को ऐड करोगे कितना आएगा, फोर्टी फोर पाई अपॉन में ट्वेंटी फोर, कितना हो गया इलेवन, कितना हो गया सिक्स, तो इलेवन पाई बाई सिक्स आ रहा है, सही है इसका मतलब है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट्थ, देखो क्या कह रहा है ये, minimum value of the expression this. जब भी आपको मिनिमम वैल्यू निकालनी हो, जब भी आपको मिनिमम वैल्यू निकालनी हो किसी भी एक्सप्रेशन की क्वाड्रेटिक की, तो क्या तरीका है Best, परफेक्ट स्क्वायर बना लें आप। परफेक्ट स्क्वायर बनाओगे तो क्या हो जाएगा बताओ, कॉस एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर बन गया ये, और यहां पर क्या आ जाएगा माइनस का फोर और प्लस का कितना है ट्वेंटी फाइव बाई एट, इसका क्या हो रहा है अंडर रूट हो रहा है। तो अब इसके बाद क्या हो जाएगा, कॉस एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर है, तो बताओ क्या करेंगे, साइन एक्स कॉस एक्स की रेंज क्या होती है, माइनस वन से प्लस वन होती है, माइनस का टू इसका होल स्क्वायर करना है आपको, सॉल्व करो इसको, आठ चौक बत्तीस, तो माइनस का कितना आ जाएगा सेवन अपॉन एट आ जाएगा, और इसका है होल अंडर रूट, ठीक है। इसमें माइनस टू करोगे तो कितना हो जाएगा माइनस थ्री और ये माइनस का वन, इस रेंज का क्या करना है अपने को स्क्वायर करना है, माइनस सेवन अपॉन एट, इसका क्या है होल अंडर रूट। तो एक काम करेंगे छोटा सा, इसका जब स्क्वायरिंग करोगे तो आपकी रेंज क्या हो जाएगी बताओ, माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन और माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, तो आपकी जो रेंज आ रही है वो आ रही है वन से नाइन, माइनस करना है सेवन अपॉन एट और इसका लेना है अपने को स्क्वायर रूट, ठीक है। तो अब वन अपॉन वन से नाइन में से माइनस सेवन अपॉन एट करेंगे तो कितना आएगा बताओ जरा मेरे को, ये आएगा वन अपॉन एट से एट नाइन जा सेवेंटी टू है ना, one minus seven upon eight तो कितना आ रहा है eight minus seven upon eight, इसका मतलब वन अपॉन एट आ गया। और दूसरा वैल्यू क्या आएगा बताओ, मैक्सिमम वैल्यू क्या आ रही है nine minus seven upon eight, eight nine जा seventy two, seventy two minus seven तो सिक्सटी फाइव आ गया ये, सिक्सटी फाइव अपॉन एट। तो रेंज जो आ रही है वो आ रही है under root of one upon eight से under root of sixty five upon eight, यानी कि मिनिमम वैल्यू पूछ रहा है तो आंसर आएगा one upon two root two. Clear होगी बात, वन अपॉन एट नहीं आएगा, one upon two root two. Clear है बात, आप लोग हो सकता है ये टिक करके आ गए हो तो ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। चलें आगे, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, क्या कह रहा है देखो, the general solution of the equation tan square alpha plus two root three tan alpha equal to one is given by. इसका जनरल सॉल्यूशन निकालना है तो एक काम करें, तो सबसे पहले आप tan square alpha, tan alpha को टी मान लो, है ना, टेन अल्फा को टी मान लो, या फिर टेन अल्फा में आपको दिख रही है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो सीधे तरह चार लगा दो आप सीधे, है ना, minus b plus minus under root b square minus four A C होगा, तो बी का स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा, दो दूनी चार तिया बारह, माइनस का फोर ए सी होगा तो प्लस का हो जाएगा फोर, सही है ना, प्लस वन वहां जाके क्या हो जाएगा माइनस का वन हो जाएगा, और नीचे क्या आ गया टू ए, तो कितना आ गया ये माइनस का टू रूट थ्री, ये सोलह है, सोलह का अंडर रूट चार होता है अपॉन में टू, तो ये आ गया माइनस का root three plus minus two, तो ये वैल्यू किसकी आ रही है बोलो, टेन अल्फा की। अब ये दो वैल्यूज आपको दिखाई दे रही होंगी टेन अल्फा की, एक तो है अपनी कौन सी टू माइनस रूट थ्री जो कि बहुत वेल नोन है, कौन सी टेन पंद्रह डिग्री होता है टू माइनस रूट थ्री, और दूसरा क्या हो रहा है minus two minus root three, इसमें से आप माइनस साइन कॉमन ले लो थोड़ी देर के लिए तो मजा आ जाएगा आपको। देखो टू प्लस रूट थ्री आ गया। अब याद करो two plus root three value tan में किसकी होती है, पचहत्तर डिग्री की होती है, पचहत्तर डिग्री यानी कि कॉट पंद्रह डिग्री। तो अब एक काम करते हैं ना, ये तो समझ में आ गया मेरे को कि ये पंद्रह डिग्री की वैल्यू है, है ना, general solution of the equation, ठीक है। तो ये तो पंद्रह डिग्री वैल्यू है, लेकिन इसकी मैं बात करूं तो इसके बारे में क्या ख्याल है, आ जाओ। टेन अल्फा इक्वल टू कितना हो गया, minus of two plus root three. तो बताओ क्या हो जाएगा, two plus root three value किसकी होती है बोलो, टेन पचहत्तर डिग्री। तो इसको अंदर लेके जाना है तो क्या लिख सकता हूं इसको मैं, टेन नाइनटी, टेन सेवेंटी फाइव है या टेन सेवेंटी फाइव, और टेन सेवेंटी फाइव को आप क्या लिख सकते हो, टेन नाइनटी प्लस थीटा, तो यानी कि पंद्रह लिख दूं मैं इसको। टेन नाइनटी प्लस थीटा कितना हो जाएगा बताओ, माइनस का कॉट थीटा हो जाएगा, तो माइनस का कॉट पंद्रह आ जाएगा और कॉट पंद्रह की वैल्यू आ जाएगी। इसका मतलब इसको समझाने के लिए मैं आपको इसको यहाँ पे लिख के दिखा दूं, कॉट पंद्रह डिग्री होता है, ये ज्यादा सही है ना, नहीं है बताओ। टू प्लस रूट थ्री की वैल्यू किसकी होती है, कॉट पंद्रह बोलो चाहे टेन पचहत्तर बोल दो। अब इसको मैंने क्या लिख दिया, कॉट पंद्रह पंद्रह डिग्री। अब कॉट पंद्रह की जगह यदि आप टेन पचहत्तर लिखोगे तो उसको लिख दो टेन वन एट्टी माइनस पचहत्तर, तब भी सही है ना, एक ही बात है। चलो ऐसे कर दें क्या, बात एक ही है लेकिन समझ में आ गई होगी बात। चलो एक बार और लिख लेते हैं इसको, है ना। देखो मैंने क्या बोला, ये वैल्यू जो है वो किसकी है, टेन सेवेंटी फाइव डिग्री की है। अब माइनस साइन को एडजस्ट करने के लिए क्या करूंगा मैं, tan pi minus five pi by six, five pi by twelve आएगा ना, पंद्रह पंजे पचहत्तर, सही है। तो ये आ गया टेन अल्फा इक्वल टू ये आ गया, तो इसका मतलब टेन अल्फा बराबर कितना आ गया यहाँ से, टेन पाई में एक सौ अस्सी माइनस पचहत्तर, एक सौ पांच आ गया ये। एक सौ पांच का मतलब कितना हो गया, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, सेवन पाई बाई ट्वेल्व आ गया, ठीक है। अब बताओ कितना आ जाएगा यहाँ से, अल्फा बराबर एन पाई प्लस, तो चेक कर लेंगे, मैच कर लेंगे कौन सा आंसर आ रहा है। चले आगे, चलो चलते हैं आगे। General solution of the equation this one, general solution पूछ रहा है इसका, कोई दिक्कत नहीं है, आपको दिखाई दे रही होगी one plus cos x plus cos square x plus cos cube x up to infinity. क्या बन रही है, इनफाइनाइट जीपी बन रही है। इनफाइनाइट जीपी का सम क्या होता है, a upon one minus r होता है। तो ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, वन है, one minus r, common ratio कितना है बोलो, कॉस एक्स, ये किसके इक्वल है, सेक एक्स के, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया जाए तो कितना आ जाएगा, सेक एक्स इंटू वन तो सेक एक्स हो गया, माइनस का वन आ जाएगा, क्यों, cos x into sec x कितना हो जाएगा वन, इक्वल टू में क्या हो गया वन, तो सेक एक्स की वैल्यू बोलो कितनी आ गई, ये आ गई टू, तो कॉस एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन अपॉन टू। तो कॉस एक्स की वैल्यू यदि वन अपॉन टू है तो एंगल क्या रहा होगा, सिक्सटी डिग्री रहा होगा। तो एंगल यदि सिक्सटी डिग्री रहा होगा तो मैं कह सकता हूं कॉस एक्स बराबर cos of pi by three. अब अपने को बट सॉल्यूशन कौन सा निकालना है, जनरल सॉल्यूशन निकालना है। तो जनरल सॉल्यूशन के लिए क्या करें अपन, इसका जनरल सॉल्यूशन लिख देते हैं, एक्स बराबर कॉस के लिए क्या पढ़ा है अपन ने, two n pi plus minus alpha, alpha is the least angle, तो यहां पर कितना लिख दूं मैं, पाई बाई थ्री। तो कौन सा ऑप्शन आएगा, two n pi plus minus pi by three, option number second correct है। चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है देखो क्या, if a sine x If a sin x plus b cos x बराबर one and a square plus b square बराबर वन, तो a कॉमा बी यदि पॉजिटिव है then consider the following statements. अच्छा ठीक है, तो देखो a square plus b square कितना है अपना, वन है। तो एक बात तो ये समझ में आती है, यदि ए स्क्वायर दो नंबर्स का सम यदि स्क्वायर का सम, दो पॉजिटिव नंबर के स्क्वायर का सम यदि वन आ रहा है, एक को मान लो आप साइन अल्फा, दूसरे को मान लो कॉस अल्फा, ये तरीका भी होता है। बाकी कोई दिक्कत नहीं है। यदि आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं साहब ऐसे नहीं करना अपने को, तो क्या करो आप ऐसे सोचो समझो कि यहाँ पे क्या है, a sine x plus b cos x, तो मैंने क्या कर दिया, साइन और कॉस के जो कोफिशिएंट्स हैं उनके स्क्वायर के सम के अंडर रूट से क्या कर दिया, डिवाइड और मल्टीप्लाई। तो क्या बन जाएगा यहाँ पर, under root of a square plus b square, a upon under root of a square plus b square हो गया। बाकी कोई दिक्कत नहीं है, आप वैसे करते तो ज्यादा इजी लगता आपको, लेकिन समझाने के लिए ना, जैसे आप आज तक करते आ रहे हो क्वेश्चंस को, बिल्कुल उसी अंदाज में अपन इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर रहे हैं। तो a square plus b square कितना है, वन है। यहाँ पे क्या हो गया, साइन ए, इसको मान लोगे क्या आप, कॉस अल्फा, तो sine x cos alpha plus cos x, इसको क्या मान लोगे आप, साइन अल्फा। तो sine a cos b plus cos a sine b क्या हो जाएगा, साइन ए प्लस बी हो जाएगा। तो साइन एक्स प्लस अल्फा बन गया ये, इक्वल टू कितना है, वन। अब साइन की वैल्यू वन कहाँ होती है बताओ, two n pi plus pi by two, तो यहां से आ जाएगा एक्स प्लस अल्फा बराबर two n pi plus pi by two आ गया। अब बताओ, अब अपने को क्या इसकी बात चल रही है यहाँ पर, अपने पास बातें चल रही है, then the consider the following statement. अब एक बात बताओ मेरे को आप, x, x इक्वल्स टू क्या आ जाएगा यहां से, अल्फा, अल्फा क्या है अपना, अल्फा किसको लेके चले थे अपन, इसकी वैल्यू चले थे लेके, तो यहां से देखो a square a upon this equal to cos alpha. तो एक बात बताना मेरे को, यदि कॉस अल्फा बराबर ए अपॉन दिस है, जिसमें अपने को ये पता है कि under root of a square plus b square तो कितना होने वाला है वन, तो कॉस अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए आ जाएगी, तो अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, कॉस इनवर्स ए आ जाएगी। या फिर आप इसको इक्वल कर दो किसके, साइन अल्फा के, तो यहां से क्या नजर आ जाएगा, साइन अल्फा बराबर कितना आ जाएगा, बी, तो अल्फा बराबर साइन इनवर्स बी। अब आ जाओ यहां पर, तो यहां पर क्या लिख सकता हूं मैं, two n pi plus pi by two minus alpha की जगह क्या लिखें बताओ, कॉस इनवर्स ए लिखते हैं फिलहाल, अभी क्या लिख देते हैं, कॉस इनवर्स ए लिख देते हैं, ठीक है। अब आगे, अब आपसे क्या पूछ रहा है ये, अब आपसे कुछ नहीं पूछ रहा है ये, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। अच्छा साइन एक्स, टेन एक्स और टेन एक्स की वैल्यू अपने को बतानी है बस। तो क्या करें अपन बताओ, एक जनरल सॉल्यूशन ले लें कोई भी, तो एन की वैल्यू मैंने रख दी जीरो, एन की वैल्यू जीरो के लिए क्या हो जाएगा, एन इंटीजर है ना यहाँ पर, pi by two minus cos inverse a क्या बन जाएगा बोलो, साइन इनवर्स ए बन गया। तो यहाँ से क्या आ गया अपने पास, साइन एक्स बराबर ए आ गया, इसका मतलब sine x equal to a, first option तो करेक्ट हो गया, इसका मतलब पहला स्टेटमेंट आ गया। सेकंड चलते हैं आगे, tan x equal to a upon b भी हो सकता है क्या, चेक कर लेते हैं। Sine x equal to a आ गया। अब ये बताओ यहां से यदि मैं लिखता Alpha equal to sine inverse B लिखता मैं यहाँ से, जो मैं समझा रहा था अभी। तो यहाँ पे अल्फा की वैल्यू थी साइन इनवर्स बी आती तो pi by two minus sine inverse B क्या बन जाता, कॉस इनवर्स बी बन जाता, और कॉस इनवर्स बी बन जाता तो एक्स बराबर क्या लिखते हैं अपन, कॉस इनवर्स बी, तो बी बराबर क्या आ गया यहाँ से, कॉस एक्स आ गया, तो बी बराबर कॉस एक्स है तो sine x upon cos x क्या हो गया, ए अपॉन बी, तो यानी कि टेन एक्स कितना आ गया, ए अपॉन बी आ गया। और टेन एक्स यदि ए अपॉन बी है तो टेन एक्स बी के बराबर तो नहीं होगा, क्यों, क्योंकि ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू वन भी हो तब भी कोई मतलब नहीं है ना, तो बी की वैल्यू तो हो ही सकती है, इसका मतलब थर्ड ऑप्शन गलत है, तो ऑप्शन थ्री इज फॉल्स। चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे देखो क्या कह रहा है, if cos three x upon cos x equal to है one upon three for some angle x, x belong कर रहा है जीरो से पाई बाई टू को, then the value of this. तो एक काम करते हैं, पहले तो देखो दो तरीके हैं करने के, एक कंपोनेंट और डिविडेंडो और एक अपना नॉर्मल तरीका। इस क्वेश्चन में आप नॉर्मल तरीके से करो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे क्या आ रहा है cos थ्री एक्स, इसको लिख दो four cos cube x minus three cos x upon में cos x equal to one upon three, cos common लेके काट दो तो क्या बचेगा four cos minus three equal to one upon three square, four cos square minus three equal to one upon three, three से मल्टीप्लाई कर दो कितना आ गया twelve cos square minus nine equal to one. तो यहाँ से कॉस स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ रही है देखना, टेन अपॉन ट्वेल्व आ गई क्या, बिल्कुल आ गई, ठीक है। तो कॉस स्क्वायर की वैल्यू आ रही है टेन अपॉन ट्वेल्व। अब ये बताओ sine three x upon x sine x निकालना है, तो साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, three sine x minus four sine cube x upon में क्या है sine x, sine x common लेकर कट जाएगा तो क्या हो जाएगा three minus four sine square. अब three minus four sine square, sine की वैल्यू कितनी है अपने पास, कॉस स्क्वायर की वैल्यू दे रखी है ना, तो साइन स्क्वायर निकाल लोगे आराम से, या फिर एक काम करो इसको लिख दो वन माइनस कॉस स्क्वायर। अब three minus four plus four cos square, तो इसकी वैल्यू रख दो कॉस स्क्वायर की, किसकी वैल्यू आ जाएगी अपने पास sine three x upon sine x की, कर लोगे आराम से, करवाऊंगे इसको मैं, टेन अपॉन ट्वेल्व रख दो इसमें, तो चार तिया बारह, तो टेन अपॉन थ्री आ गया, ten upon three minus one, seven upon three, seven upon three आ रहा है क्या आंसर, चलो ऑप्शन नंबर वन आ रहा है, ठीक है। चलें आगे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो क्या कह रहा है, if five pi by two और थ्री पाई इसके बीच में है कौन अपना एक्स, तो कह रहा है वैल्यू ऑफ द एक्सप्रेशन, इसकी वैल्यू क्या रही होगी। तो एक काम करें, पहले आप इसको रैशनलाइज कर लें ना, रैशनलाइज करेंगे तो क्या होगा, नीचे और ऊपर बिल्कुल सेम सेम है, बस बीच में यहाँ पर प्लस आ रहा है और यहाँ पर माइनस आ रहा है। तो किससे मल्टीप्लाई करूंगा इसको मैं, under root of one minus sine plus under root of one plus sine upon में under root of one minus sine plus में under root of one plus sine, multiply कर दिया ऊपर नीचे, तो ऊपर तो क्या हो जाएगा a plus b into a plus b, क्या हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो यहाँ आ गया under root of one minus sine plus under root of one plus sine का होल स्क्वायर आ गया, और नीचे क्या आ जाएगा बताओ, a minus b into a plus b क्या हो जाएगा, a square minus b square, ठीक है, तो ऊपर क्या हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, A square plus B square plus two under root A B. A B का मतलब क्या हो गया, ए इंटू बी, और ए इंटू बी जब करोगे आप अंदर तो A one minus sine into one plus sine क्या हो जाएगा, वन माइनस साइन स्क्वायर, और नीचे क्या आ रहा है, होल स्क्वायर आ रहा है, तो वन माइनस साइन बचेगा और यहाँ पर वन प्लस साइन बचेगा, जब अंडर रूट वहां से कैंसिल आउट हो जाएगा, किससे, स्क्वायर से। आगे सॉल्व करते हैं, साइन से साइन कैंसिल आउट हो गया, वन प्लस वन कितना हो गया, इलेवन नहीं टू, ठीक है, तो two plus two under root of क्या आ गया ये कॉस स्क्वायर, नीचे कौन है, नीचे क्या कैंसिल आउट होने वाला है देखना, वन कैंसिल आउट होगा नीचे, तो माइनस का टू साइन बचेगा इसका मतलब, तो टू कॉमन लेके काट दो, one plus mod cos upon में माइनस का साइन, ये बच रहा है, तो वन प्लस कॉस अपॉन में वन प्लस कॉस, अच्छा किसकी बात कर रहा है ये, फाइव पाई बाई टू से थ्री पाई, तो फाइव पाई बाई टू से थ्री पाई का मतलब कितना हो गया बोलो, सेकंड क्वाड्रेंट हो गया लगता है ना, pi by two, three pi by two, five pi by two, yes five pi by two से थ्री पाई कौन सा होगा, सेकंड क्वाड्रेंट। तो इस क्वाड्रेंट में कॉस एक्स कैसा होता है, नेगेटिव होता है, तो कैसा खुलेगा, माइनस साइन के साथ, तो वन माइनस कॉस अपॉन में माइनस का साइन, तो ऊपर क्या हो गया two sine square x by two और नीचे हो गया माइनस का two sine x by two into cos x by two, सही है ना। तो ऊपर तो हो गया two sine square x by two, नीचे हो गया sine x by two into cos x by two, एक साइन कट गया, एक टू कट गया, साइन अपॉन कॉस क्या हो गया टेन, यानी कि माइनस का tan x by two. Option number कौन सा आएगा, फोर्थ आएगा। आराम से इसको समझ लें आप, एक बार देख लें, देख लिया, समझ लिया, चलें आगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है देखो, सबसे पहले आपसे कह रहा है ये in which in which in which of the following intervals inequality sin x less than cos x less than tan x less than cot x can hold good. देखो दोनों, देखो दो चीजें मैं आपको बता दूं, एक तो ये लिखा रहता है कैन होल्ड गुड और दूसरा लिखा रहता है आपके सामने कई बार which of the following is true. इन दोनों में बहुत डिफरेंस है। कैन होल्ड गुड का मतलब है कि इस इंटरवल में सही हो सकती है। तो आप क्या करें, सबसे पहली बात तो इस इंटरवल इस इंटरवल इस इंटरवल में चेक करें ना, तो देखो आपको मैं थोड़ा सा आइडिया दे दूं इस चीज का कि ये जो इंटरवल देखा है आपको थ्री पाई बाई फोर से पाई, ये कौन सा क्वाड्रेंट है, सेकंड क्वाड्रेंट है ना, 135 डिग्री से लेकर 180 डिग्री। तो आप जब सेकंड क्वाड्रेंट में चलोगे तो कॉस कैसा होता है, नेगेटिव, और साइन कैसा होता है, पॉजिटिव। तो इसमें तो ये ट्रू होगा ही नहीं, तो सेकंड ऑप्शन तो इसका क्या हो गया, गलत हो गया। ऐसे ही आप देखें फोर्थ क्वाड्रेंट कैसा है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट है, ये सेवन पाई बाई फोर का मतलब क्या हो गया, फोर्थ क्वाड्रेंट हो गया ना, two pi minus pi by four है ना, एट पाई माइनस पाई, तो यहां पर आ गया ये। तो ये जो क्वाड्रेंट है कौन सा है, फोर्थ क्वाड्रेंट है, और फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है, कॉस पॉजिटिव होता है और साइन नेगेटिव होता है। अच्छा इसमें तो हो भी सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद क्या है, टेन, टेन और कॉट, तो कॉट के लिए अपन बात करें तो क्या कहना चाहोगे तो बताओ। तो एक काम करें, ग्राफ से कर लें सीधे सीधे ना, चलो ग्राफ से कर लेते हैं सॉल्व।
चलो शुरू करें, तो आ जाओ। सबसे पहले आपने देखो in which of the following interval the inequality this one can hold good. सबसे पहला क्या किया मैंने, ग्राफ बनाया किसका, साइन का। तो साइन का आप ग्राफ बनाओगे जीरो से टू पाई में ये बन गया। यदि मैं कॉस का ग्राफ बनाऊंगा तो कॉस का ग्राफ क्या बनेगा, ये हो गया आपका जी पाई बाई टू पर कितना आ रहा है, ये वन आएगा, है ना, ये बना रहा है यहां पर। अब यहां से शुरू होगा ग्राफ मेरा और ये हो गया कॉस का, फिर यहां वैल्यू वन हो गई, फिर ऐसे, ठीक है, ये बन गया। अब बनाते हैं अपन टेन का ग्राफ। तो टेन का ग्राफ क्या होगा अपना, टेन का ग्राफ जीरो से pi by two, pi by two पर वैल्यू क्या होती है बताओ, टेन की इनफाइनाइट होती है, है ना। टेन पाई बाई टू किसको अप्रोच करता है, इनफाइनाइट को, तो यहां से आएगी वैल्यू, इसका मतलब ऐसे। और टेन और कॉट ये दोनों आपको पता है कहाँ मिलते हैं बताओ, पाई बाई फोर पे मिलते हैं। दोनों की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, और वन वैल्यू कहाँ पर होगी, यहाँ पर होगी। इसका मतलब यहाँ से होके गुजरेंगे दोनों पाई बाई फोर पे, है ना। तो इसका मतलब इस ग्राफ को मैं यदि बनाना चाहता हूँ तो मेरे को ऐसे करके बनाना पड़ेगा, है ना, ऐसे करके ऐसे जाएगा नीचे। और कॉट का ग्राफ क्या बनेगा, यहाँ से आएगा वो और ये यहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर, है ना, यहाँ पर करके ऐसे करके, और वो ऐसे जाएगा, है ना। कॉट पाई बाई टू क्या होता है, इनफाइनाइट, तो जीरो से, है ना, यहाँ पर ये है पाई। तो समझना आप लोग ध्यान से। अब मैं थोड़ा कलर चेंज कर दूं, है ना, समझाने के लिए आपको। ये था आपका टेन का ग्राफ और दूसरा वाला था ये कॉट का ग्राफ, है ना, है ना ये। और यहाँ पाई बाई फोर जो इंटरवल है इसका, है ना, जहां पे ब्रेक हो रहा है फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाली बात चल रही है अभी फिलहाल तो अभी, है ना। तो जीरो से पाई फोर में आप देखो ध्यान से, तो जीरो से लेकर पाई बाई फोर में यदि मैं बात करूं तो ऊपर सबसे कौन है, कॉट है पहले, सही है। एक बार और चेंज कर लें, ब्लू मार्कर दिख रहा है नहीं दिख रहा, देखो ये सबसे ऊपर, फिर उसके बाद टेन आ गया, है ना, दिख नहीं रहा होगा तो इसलिए रेडी कर लेते हैं इसको अपन। ये कॉट आ गया, फिर ये टेन आया, फिर ये कौन आया बताओ, कॉस, और फिर कौन आया है, साइन। तो इसका मतलब क्या हो गया, जीरो से लेकर पाई बाई फोर में कौन बड़ा है, पहले कॉट, फिर टेन, फिर कॉस और फिर साइन। तो इसका मतलब जीरो से पाई बाई फोर में ये अपना सही हो सकता है, तो ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट होगा। इसी तरह से आप क्या देख सकते हो, three pi by four, five pi four से थ्री पाई बाई टू और सेवन पाई बाई फोर से टू पाई, ये आपको चेक करने हैं और आप कर सकते हो अलग अलग पेन यूज करके, ठीक है ना, जिससे आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। चलो एक मैंने समझा दिया, बाकी आप लोग करने हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है देखो, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कह रहा है if the equation sine की power four x minus k plus two into sine square x minus k plus three बराबर है जीरो के has a solution then k must lie in the interval. K का अंतराल बताना है जिसके लिए क्या हो, इसका एक हल लगती है नहीं होगा, क्या होगा, रखती है, क्या आएगा यहां पर, रखती है, ठीक है। <clears throat> इतने समझदार हो आप, है ना, इतने समझदार हो आप। तो चलते हैं आगे। साइन की एक काम करो पहले तो साइन स्क्वायर को क्या मान लो आप, टी मान लो, है ना। अब टी मानते ही देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ गया t square minus k plus two into t minus k plus three equal to zero. अब देखो टी में क्या बन रही है, क्वाड्रेटिक, क्या कर लो इसको आप फैक्टराइज कर लो। फैक्टराइज करना नहीं आ पा रहा है आपको तो क्या कर सकते हो आप, श्रीधराचार्य का यूज कर सकते हो। बट मेरे को पता है यहाँ पे है के प्लस टू चाहिए मेरे को, और यहाँ पर कितना है के प्लस थ्री, तो वन का डिफरेंस है, तो मैं क्या लिख दूं k plus three into one, क्या आ जाएगा के प्लस थ्री आ जाएगा, और k plus three minus one क्या हो जाएगा, के प्लस टू बचेगा, और ये माइनस का चाहिए मेरे को, तो क्या करें बताओ, इसको अपन लिख दें माइनस का k plus three into t और प्लस का क्या कर दें इसमें अपन टी, तो वो तो क्या आएगा, ये माइनस का के माइनस का थ्री और प्लस का वन, तो माइनस का के माइनस का टू बचेगा, आ गया माइनस का के प्लस टू, और माइनस का क्या है के प्लस थ्री। तो फैक्टराइजेशन आपने कर लिया इसका, आपको नहीं समझ में आया हो तो आप बेसिकली आराम से आराम से क्या कर लें, आप इसका श्रीधराचार्य फॉर्मूले से निकाल लें, क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। बताओ इन दोनों से कॉमन क्या कॉमन आ रहा है, टी कॉमन आ रहा है, तो अंदर क्या बचेगा टी प्लस वन। इन दोनों में से, इसमें से और इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, माइनस का के प्लस थ्री, तो अंदर क्या बचेगा टी प्लस वन। कोई दिक्कत नहीं है, आप इन दोनों से कॉमन ले लें टी, तो t minus k plus three, इन दोनों से वन कॉमन ले लें तो टी के t minus k minus k plus three है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या बच गया t plus one into t minus k minus three equal to zero. T की दो वैल्यूज आ रही हैं, एक आ रही है माइनस वन और दूसरी वैल्यू आ रही है बोलो क्या माइनस वन, और टी की दो दूसरी वैल्यू आ रही है के प्लस थ्री। अब बोलो टी किसको माना था आपने, साइन स्क्वायर एक्स को, तो साइन स्क्वायर एक्स बराबर माइनस वन और साइन स्क्वायर एक्स बराबर के प्लस थ्री। अब तो कर लोगे आराम से, ये वैल्यू तो पॉसिबल है नहीं, बट इसके लिए आप सॉल्व कर सकते हो आराम से। साइन स्क्वायर एक्स की रेंज क्या होगी, जीरो से वन होगी, तो के प्लस थ्री की रेंज भी क्या होगी, जीरो से वन होगी, तो जीरो से वन रेंज होगी, तो माइनस थ्री करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस तीन से माइनस दो, तो के की जो रेंज आ रही है वो आ रही है माइनस तीन से माइनस दो, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा बड़ा, ऑप्शन नंबर फोर। चलें आगे, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर, अगला है क्वेश्चन नंबर वन, किसका, सेक्शन बी का। तो देखो क्या करना है, if alpha beta are positive acute angles and cos two alpha बराबर है इसके, then if tan alpha equal है के टेन बीटा के, then के स्क्वायर किसके इक्वल होगा। तो एक बात बताओ मेरे को आप, cos टू अल्फा यदि इसके इक्वल है तो एक काम करते हैं अपन, ध्यान से देखो आप, ये जो फॉर्मेट है थ्री माइनस वन कितना हो गया टू, थ्री माइनस वन कितना हो गया टू, और जब ऐड करोगे आप, घटाओगे इसमें से इसको, तो क्या होगा थ्री माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो थ्री प्लस वन फोर और ये भी थ्री प्लस वन फोर, तो इनका जो डिफरेंस और जो सम है वो सेम आ रहा है। तो यहां से मेरे को एक चीज समझ आ गई कि इसमें कंपोनेंडो डिविडेंडो का मैं यूज कर सकता हूं। तो कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाई करो आप इसमें सी एन डी, तो कंपोनेंडो डिविडेंडो हिंदी में बोलते हैं इसको योगांतर अनुपात, है ना, तो योगांतर अनुपात का इसका यूज करेंगे तो देखो क्या होगा, बोलो कॉस टू अल्फा के नीचे कुछ भी नहीं है तो क्या लगा दिया, वन, तो क्या हो जाएगा numerator plus denominator upon numerator minus denominator, कोई दिक्कत नहीं है। इधर बताओ राइट साइड में क्या हो जाएगा, न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर, दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा, थ्री कॉस टू बीटा और माइनस का कॉस टू बीटा, तो कितना बचेगा, टू कॉस टू बीटा बचेगा। इन दोनों को जोड़ो तो थ्री माइनस वन कितना बचेगा, टू, नीचे कितना आ जाएगा, घटाओ तो थ्री कॉस टू बीटा और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो यहां आ जाएगा फोर कॉस टू बीटा और यहां माइनस माइनस प्लस हो गया माइनस का फोर हो जाएगा, ठीक है ना, नीचे वाले को माइनस किया ऊपर वाले में से, न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर होता है, ठीक है। अब बोलो one plus cos two alpha तो क्या बन गया, टू कॉस स्क्वायर अल्फा, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से आप माइनस साइन कॉमन ले लो तो one minus cos two alpha क्या बन जाएगा, minus two sine square alpha. बाकी डायरेक्ट भी लिख सकते हो आप इसको, one plus cos two alpha upon one minus cos two alpha क्या बन जाता है, कॉट स्क्वायर अल्फा, है ना। टू ऊपर से कॉमन ले लो तो अंदर क्या बन गया बोलो, one plus cos two beta, तो ये हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर बीटा, और यहाँ पे क्या आ गया, फोर कॉमन लेने पर माइनस का टू साइन स्क्वायर बीटा, ठीक है। अब बताओ क्या करें, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, टू से फोर कैंसिल आउट हो गया, तो cos square upon sine square हो जाएगा कॉट स्क्वायर, तो ये हो गया माइनस का cot square alpha equal to, यहाँ पे कितना आ जाएगा बोलो, माइनस का हाफ, ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर बीटा, तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो गया, कितना आ गया बोलो, ये आ गया टू टेन स्क्वायर अल्फा बराबर टेन स्क्वायर बीटा, ये आ गया। तो आपसे क्या पूछा था, टेन अल्फा बराबर क्या है, के टेन बीटा, तो स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा, के स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी बताओ, टू आ जाएगी। तो इसका आंसर क्या आ रहा है, इसका मतलब टू। इसको देख लो आराम से, सोच लो, ठीक है, कर लिया, समझ आ गई बात, चले आगे। चलो देखो next, if second question, if sin t plus cos t equal to 4 upon 3 and tan t by 2 is the one of the root of the quadratic equation this one। देखो tan t by 2 इसका रूट है और sin t plus cos t क्या दे रखा है अपने को 4 अपॉन 3, तो कह रहा है बताओ b और c यदि रैशनल नंबर हो तो a plus b किसके इक्वल रहा होगा। तो एक काम करते हैं, sin t plus cos t कितना है 4 अपॉन 3, तो एक बात ये बताओ आप tan में चेंज करना है sin को, तो हाफ एंगल फॉर्मूला याद है, tan sin का cos में क्या होता था, 2 tan t by two upon में 1 plus tan square t by two, यहाँ पे क्या हो जाएगा 1 minus tan square t by two upon में 1 plus tan square t by two.
ठीक है। अब इसका एलसीएम ले लो आप, तो क्या हो जाएगा, ऊपर तो आ जाएगा two tan t by two plus one minus tan square t by two, और नीचे हो जाएगा वन प्लस टेन स्क्वायर, ठीक है। और इक्वल टू कितना है ये फोर अपॉन थ्री, इसको आप मल्टीप्लाई कर लो, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो देखो टी में क्या आ रही है क्वाड्रेटिक, टी बोले तो टेन टी बाई टू है ना, टेन टी बाई टू, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा सिक्स टी प्लस का थ्री माइनस का three t square equal to में आएगा four plus four t square, तो कितना हो गया ये सेवन टी स्क्वायर हो गया, सबको इधर ले आओ एक तरफ, माइनस का सिक्सटी हो गया, प्लस का वन बचेगा। इसका फैक्टराइजेशन क्या आ रहा है चेक करो, सेवन वन जा सेवन, तो माइनस का सेवन टी और प्लस का वन टी, क्लियर। अब इसको कॉमन ले लो आप, तो सेवन टी और इसमें से क्या कॉमन आएगा, प्लस का वन, अंदर क्या बचेगा बोलो, टी माइनस वन बचेगा इक्वल टू जीरो, ठीक है। बोलो टी की वैल्यू क्या क्या आ रही है, माइनस वन अपॉन सेवन आ रही है और एक वन आ रही है। आपसे क्या कह रहा था कि यदि, ठीक है ना, माइनस का होगा ना वहां जाके माइनस का सिक्सटी, ठीक है, ये आ गया, लेकिन इसकी जो वैल्यू आ रही है वो क्या आ रही है, सेवन वन जा सेवन वन जो फैक्टर किए हैं वो नेगेटिव तो आ नहीं सकता ना, एक मिनट चेक करने दो। सेवन टी स्क्वायर हो गया, बिल्कुल क्लियर है, और माइनस का सिक्सटी हो गया, बिल्कुल क्लियर है, प्लस वन, तो इसके तो फैक्टर्स हो ही होंगे नहीं ना, b square minus four e c negative आ रहा है, तो इसके रूट्स तो इमेजिनरी आ रहे हैं ना, कुछ गलती हुई है शायद, चेक करें एक बार। Two tan t by two upon में वन प्लस टेन स्क्वायर, तो ये तो आ गया आपका साइन एक्स का फॉर्मूला बन गया, साइन टी का, ठीक है। One minus t square upon one plus t square हो गया, ठीक है, तो वन माइनस टी स्क्वायर और two t, four plus four t square, three two जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री और थ्री वन जा थ्री, तो ये हो गया सेवन टी स्क्वायर माइनस का सिक्सटी और माइनस प्लस का वन इक्वल टू जीरो, तो ये आ रहा है आपका सेवन वन सेवन, नहीं ये तो गलती है, खैर इसको हटा दे बिल्कुल। हम्म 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 one minus tan square t by two upon one plus tan square t by two, calculation में कोई मिस्टेक है देखो एक बार ध्यान से, फोर अपॉन थ्री के इक्वल था ये, तो ये हो गया टू टेन और ये हो गया one minus tan square, L से नीचे आ गया वन प्लस टेन स्क्वायर, ठीक है यहाँ तक तो, तो four plus four tan square और यहाँ से आ गया थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और थ्री वन जा थ्री माइनस का थ्री, ठीक है, रूट्स इसके, अच्छा इमेजिनरी नहीं आएंगे ना, डी इक्वल टू क्या आ रहा है, B square minus four A C, अच्छा थर्टी सिक्स आएगा ना, ये तो थर्टी सिक्स आएगा, B square minus four A C, तो कितना आ रहा है ट्वेंटी एट, पॉजिटिव आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है ना। कितना आएगा ये एट आएगा डी, तो कैसा आ रहा है पॉजिटिव आ रहा है, तो निकाल लो रूट्स इसके, रूट्स कैसे हैं इसके, इरेशनल आ रहे हैं, तो क्या हो जाएंगे बताओ, बताओ टी बराबर आ जाएगा minus B plus minus under root B square minus four C कितना हो गया छत्तीस माइनस अट्ठाईस अपॉन में टू ए यानी कि फोर्टीन, कितना हो जाएगा six plus minus under root कितना हो गया बोलो एट अपॉन में फोर्टीन, तो टू रूट टू लिखोगे इसको तो क्या हो जाएगा ये three plus minus root two upon में सेवन, ये आ गया आपका टेन टी बाई टू की वैल्यू। ठीक है, अब टेन टी बाई टू की वैल्यू आ गई। अब ये आपसे क्या कह रहा था, टेन टी बाई टू क्या है इसका क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसके रूट्स हैं जिसमें बी और सी क्या है रेशनल नंबर है। बी और सी का मतलब क्या है, बी और सी रेशनल नंबर है, बी और ए होगा यहाँ पर, ये है ना ए, बी और ए रेशनल नंबर है ना, बी और ए क्या है रेशनल नंबर है, लेकिन ये अंडरस्टूड है ना, समझ गए आप लोग, है ना। बी और ए क्या है यहाँ पे रेशनल नंबर है, बी और ए यदि रेशनल है तो बताओ क्या करिए जाए, निकाल लें इसके रूट्स। तो बताओ एक काम करते हैं, इसको थोड़ा डिलीट कर दूं मैं यहाँ से, रब कर दूं, आ जाऊं। एक रूट बोल देते हैं अपन अल्फा, दूसरा बोल देते हैं बीटा, है ना। तो एक रूट तो इसका ये है ही, तो एक रूट यदि इसका ये दे रखा है अपने को क्या टेन टी बाई टू, तो आपने क्या देखा टेन टी बाई टू के जो रूट्स आ रहे हैं, जो वैल्यूज आ रही हैं वो क्या आ रही हैं, इरेशनल आ रही हैं, यानी कि एक यदि इरेशनल है तो दूसरा क्या होगा, उसका कंजुगेट पेयर होगा। इसका मतलब क्या हो गया, यदि एक रूट इसका ये दे रखा है तो दूसरा रूट क्या होगा, पक्का उसका कॉन्जुगेट पेयर होगा। इसका मतलब ये दोनों जो रूट हैं वो इसी इक्वेशन के रूट्स रहे होंगे। ये समझने वाली बात है आपको, है ना। यदि टेन टी बाई टू इसका एक रूट है और टेन टी बाई टू की जो वैल्यू है वो इरेशनल आ रही है, तो जो इरेशनल रूट होते हैं वो हमेशा किसमें होते हैं, पेयर में। कब, जब ए और बी क्या होंगे, रेशनल। ये आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन में एक लाइन पढ़ी है क्या, कि जब रूट्स किसमें होते हैं अपने, जब कोफिशिएंट रेशनल हो और रूट्स क्या हो इरेशनल, तो एक रूट आपको दे रखा है तो दूसरा आप आराम से निकाल सकते हो। और डी जब परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता, याद है। और यदि एबीसी रियल होते हैं, रियल होते हैं और रूट्स क्या होते हैं उसमें कॉम्प्लेक्स, तब भी वो किसमें आते हैं कॉन्जुगेट पेयर में। तो अब बताओ मेरे को ये दोनों रूट क्या हो गए इसके इक्वेशन के रूट्स हो गए। तो बताओ सम ऑफ रूट क्या हो जाएगा, सम ऑफ रूट्स ये क्या हो जाएगा minus B upon A. Clear होगी बात। तो यहां से क्या आ जाएगा दोनों का सम, सम आ जाएगा आपका प्लस वाला माइनस वाले से कट जाएगा, तो थ्री और three six, six upon seven आ गया सम ऑफ रूट। तो ये तो हो गया माइनस बी अपॉन ए। ये क्लियर है बात दोनों की, दोनों को ऐड करोगे आपस में तो क्या हो जाएगा, प्लस वाला माइनस वाले से कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या रूट टू, तो क्या बचेगा three plus three six upon seven. और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या हो जाएगा बताओ, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा मूलों का गुणन वन अपॉन ए यानी कि सी अपॉन ए, ठीक है ना। तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या हो जाएगा तो बताओ, दोनों गुणा करोगे तो three square minus root two का स्क्वायर अपॉन में सेवन सेवन जा forty nine equal to one upon A. तो ये वैल्यू कितनी आ रही है, सॉल्व करो, nine nine minus two seven, seven से सेवन कट गया तो ए की वैल्यू आ रही है बेटा यहाँ से सेवन। तो ए की वैल्यू यदि सेवन है तो यहाँ रखोगे तो सेवन सेवन कट गया, तो बी की वैल्यू कितनी आएगी बोलो, बी की वैल्यू आएगी माइनस सिक्स, और बी की वैल्यू आ रही है माइनस सिक्स, तो ए प्लस बी पूछा है आपसे, तो बताओ कितना आ जाएगा, सेवन माइनस सिक्स वन, यानी कि इसका जो आंसर आएगा वो आएगा वन। तो क्लियर कर देता हूं मैं एक बार दोबारा से रिपीट कर देता हूं। सबसे पहले tan tan t by two क्या है, इस इक्वेशन का रूट है, लेकिन उससे पहले अपने को टी में रिलेशन दे रखा है क्या कि sine t plus cos t की जो वैल्यू है फोर अपॉन थ्री है। अपन ने साइन और कॉस को कन्वर्ट कर लिया किसमें, टेन टी बाई टू में, हाफ एंगल फॉर्मूले की मदद से। तो ये टेन में इसका फॉर्मूला होता है two tan t by two upon में one plus tan square t by two, और इसका भी आपको पता है, उनका एलसीएम ले लिया, सॉल्व किया, तो जो क्वाड्रेटिक बनी टी में, टी मतलब टेन टी बाई टू में, उसके जो रूट्स निकाले वो इरेशनल आ रहे थे, और टेन टी बाई टू यदि इस इक्वेशन का रूट है तो एक रूट यदि इरेशनल है तो दूसरा की भी क्या होगा, उसका कॉन्जुगेट पेयर होगा। तो इसका मतलब ये जो दो रूट्स आ रहे हैं वो इसी इक्वेशन के रूट्स हैं, तो वहां से हमने सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट की कंडीशन लगा के ए और बी की वैल्यू निकाल ली और वहां से सॉल्व कर लिया। ठीक है, चलें आगे, चलो चलो क्वेश्चन नंबर थ्री देखो क्या कह रहा है। If cos alpha बराबर ऐसा ऐसा है then tan alpha by two into cot beta by two का होल स्क्वायर क्या रहा होगा। तो कुछ नहीं करना आपको, इसमें भी आपको क्या करना है, कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाना है, आप वही उसी से करें, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऊपर आ जाएगा वन प्लस कॉस अल्फा और नीचे आ जाएगा कॉस अल्फा माइनस वन। बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे एक क्वेश्चन पहले किया था, है ना, इसमें आप कुछ ज्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना है आपको। तो यहाँ आ जाएगा कॉस बीटा प्लस वन और नीचे आ जाएगा माइनस करोगे तो three cos beta numerator plus denominator upon numerator minus denominator, है ना, तो माइनस का मतलब हो गया माइनस थ्री। ठीक है, चलो तो कर लोगे इसको भी आराम से कर लोगे, चलो कर तो लेंगे, करके तो बताओ वही बनेगा ना, two cos square alpha by two minus two sine square alpha by two, two cos square beta by two minus three common लेने के बाद two sine square beta by two, बिल्कुल सेम काम करना है वही, बस tan alpha by two cot b by two beta by two में चेंज करना है। ठीक है, चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है देखो, if a equal to this and b equal to this then find the value of a square plus b square. बताओ क्या किया जाए। सबसे पहले एक काम करें अपन, a square plus b square पूछ रहा है, तो देखो इस एंगल को थोड़ी देर के लिए मैंने मान लिया अल्फा, इसको मान लिया मैंने बीटा और इसको मान लिया मैंने गामा। ऐसे यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये अल्फा, ये बीटा और ये गामा। तो बताओ दोनों को आप स्क्वायर करके ऐड करोगे तो a square plus b square किसके इक्वल हो जाएगा। अच्छा a plus b plus c का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. तो यहाँ पे आ जाएगा आपके पास साइन स्क्वायर अल्फा, यहाँ आएगा कॉस स्क्वायर अल्फा, तो कितना हो जाएगा दोनों ऐड होके वन। यहाँ आएगा साइन स्क्वायर बीटा, यहाँ आएगा कॉस स्क्वायर बीटा, तो कितना हो जाएगा वन। यहाँ आएगा साइन स्क्वायर गामा और यहाँ आएगा कॉस स्क्वायर गामा, तो कितना हो जाएगा वन।
अब आएगी बात two A B plus two B C plus two C A, तो देखो two sine alpha sine beta और नीचे कॉस अल्फा कॉस बीटा, तो टू कॉमन ले लोगे आप, तो cos A cos B plus sine A sine B क्या बन जाएगा, कॉस ए माइनस बी, तो यहाँ पे आएगा कॉस ए माइनस बी, यानी कि four pi by seven minus two pi by seven. अब बताओ मेरे को नेक्स्ट टू, अगला कौन सा पेयर बनेगा, इन दोनों को ले लें cos B sine beta sine gamma को, तो अब ए माइनस बी क्या बनेगा, गामा माइनस बीटा, तो कॉस के अंदर गामा माइनस बीटा, तो कितना बन जाएगा बोलो, eight pi by seven minus four pi by seven, और अगले में क्या बनेगा, two into cos eight pi by seven minus two pi by seven. Clear? तो यहां से क्या आ रहा है अब आपके सामने बताओ, one plus one plus one तो कितना हो गया, थ्री हो गया, टू तीनों में से कॉमन ले लेना, तो अंदर क्या बचेगा बोलो, cos two pi by seven plus cos four pi by seven plus cos कितना है, सिक्स पाई बाई सेवन। और यहाँ पर ये जो बन रहा है आपके पास कोसाइन सीरीज बन रही है, कॉस के अंदर एंगल कितने हैं, एपी में है, कॉस के अंदर यदि कोसाइन सीरीज में एंगल एपी में होते हैं तो क्या होता है, cos n beta by two upon cos beta by two. लगा दो कोसाइन सीरीज, याद आ रहा है, cos A cos A plus D cos A plus two D, two D, याद आ रहा नहीं आ रहा? तो कोसाइन सीरीज किसमें, एपी में एंगल्स, तो क्या होता है इन तीनों का सम, बताओ जल्दी से, नहीं याद आ रहा है तो बताओ, बता दूं पूरा। Three plus two into bracket में क्या आएगा बताओ, कोसाइन सीरीज सम होता है sine n beta by two upon sine beta by two. अब कॉस के अंदर क्या आएगा, first angle plus last angle है ना, यानी कि फर्स्ट एंगल को ए मान लेते हैं, लास्ट एंगल को एल मान लेते हैं, ठीक है ना, डिवाइड बाय टू, ये आपका फॉर्मूला होता है। अब इसमें एन क्या है अपना, नंबर ऑफ टर्म्स हैं कितने हैं, तीन है। बीटा क्या है पे, कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस कितने का आ रहा है बताओ, ये टू पाई बाई सेवन है और ये फोर पाई बाई सेवन है, तो डिफरेंस कितने का रह गया, टू पाई बाई सेवन का हो गया, तो कॉमन डिफरेंस आ गया टू पाई बाई सेवन, तो two pi by seven upon two कितना हो जाएगा, पाई बाई सेवन, तो नीचे तो आ जाएगा पाई बाई सेवन, यहाँ आ जाएगा three into two pi pi by seven, और यहाँ पर कितना आ जाएगा बताओ, first angle plus last angle, तो two pi by seven plus six pi by seven कितना हो गया, eight pi by seven, eight pi by seven upon two कितना हो जाएगा, फोर पाई बाई सेवन। तो इसको सॉल्व कर लोगे आप आराम से, ठीक है, कर लोगे आराम से सॉल्व। चलें आगे, चलो next and the last question, question number five है ना, कैलकुलेशन वाला पार्ट कर लोगे आप आराम से। If theta be an acute angle satisfying the equation this, तो कह रहा है फोर कॉस थीटा की वैल्यू क्या होगी, तो एक काम करो आप पहले, ये कितना है एट कॉस टू थीटा, ये हो जाएगा eight upon cos two theta equal to कितना है सिक्सटी फाइव। तो एलसीएम ले लो आप, कितना हो गया बोलो, eight cos square two theta minus का sixty five cos two theta plus का eight equal to zero, eight eight जा कितना हो गया सिक्सटी फोर, तो फैक्टर्स कर लो इसके, फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा, माइनस का sixty four cos two theta minus का cos two theta plus eight बराबर जीरो। अब इसको आप एल कॉमन ले लो, eight cos two theta माइनस का one into cos two theta minus का एट इक्वल टू जीरो। दो दो वैल्यू आ रही है, एक आ रही है कॉस टू थीटा बराबर वन अपॉन एट और एक वैल्यू आ रही है प्लस एट। तो प्लस एट तो पॉसिबल नहीं है, कॉस की रेंज क्या होती है माइनस वन से प्लस वन होती है, तो इसका मतलब वन अपॉन एट आएगा। किसकी वैल्यू, कॉस टू थीटा की। अपने को क्या निकालना है इसमें, कॉस थीटा। तो बताओ यहीं पे निकालते हैं साइड में, चलो तो कॉस थीटा क्या हो जाएगा, two cos square theta minus one हो जाएगा। ये कितना आ रहा है वन अपॉन एट, इसको सॉल्व करें आप तो टू कॉस स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा one plus one upon eight, कितना हो गया नाइन अपॉन एट। तो कॉस स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन अपॉन सिक्सटीन, तो कॉस कितना आ जाएगा अपना थ्री अपॉन फोर। तो इसका आंसर क्या आएगा बोलो, कितना आएगा आंसर इसका, थ्री आ जाएगा। आंसर क्या आएगा जीरो थ्री। ठीक है, चलो नेक्स्ट। अच्छा ये था आपका लास्ट क्वेश्चन। ठीक है, ठीक है, तो अपना नेक्स्ट पेपर अपने एडवांस का सॉल्व करेंगे इसके बाद। Thank you. Hello बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो JEE मेंस का सॉल्यूशन हो चुका है, JEE एडवांस के सॉल्यूशन के लिए आप तैयार हैं। तो JEE एडवांस में अपना पहला क्वेश्चन पैराग्राफ से है, तो देखते हैं क्या क्वेश्चन है। Consider the equation two sine x minus cos x into one plus cos x equal है किसके, साइन स्क्वायर एक्स के। इंटरवल दिया है एक्स बिलोंग्स टू जीरो से टू पाई। तो कह रहा है बताओ सम ऑफ सॉल्यूशंस, यानी कि पहले सॉल्यूशन निकालो और उनका सम करके बताना है आपको क्या आएगा। तो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले देखो आप, आपके पास जो इक्वेशन लिखी हुई है उसमें एक तो टर्म आ रहा है वन प्लस कॉस एक्स और राइट साइड में है साइन स्क्वायर एक्स। तो देखो साइन स्क्वायर एक्स को मैंने लिख लिया one minus cos square x. ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि ये हो जाएगा आपका one minus cos into one plus cos. कब, जब वन को लिखूंगा मैं वन का स्क्वायर, तो ये हो गया one minus cos into one plus cos theta, और यहाँ पे क्या है वन प्लस कॉस एक्स और ये है टू साइन माइनस कॉस। एक तरफ ले आओ दोनों को, तो क्या हो जाएगा one plus sine one plus cos common हो जाएगा, अंदर क्या बचेगा बताओ, टू साइन माइनस कॉस, और यहाँ क्या बचेगा माइनस का वन और प्लस का हो जाएगा कॉस। क्लियर, इक्वल टू में क्या बचा जीरो, है ना। एक तरफ लाके मैंने क्या किया वन प्लस कॉस कॉमन ले लिया। अब बोलो नेक्स्ट क्या हो जाएगा, कॉस से कॉस तो कैंसिल आउट हो गया, क्या बच गया टू साइन माइनस वन। तो यहाँ से दो चीजें आ रही है अपने पास, क्या आ रहा है, एक तो आ रहा है वन प्लस कॉस और एक आ रहा है टू साइन माइनस वन, और ये क्या है इक्वल टू जीरो। तो अपने को पता है ए इंटू बी जीरो है, तो या तो आइदर ए जीरो या बी जीरो या दोनों जीरो। तो कॉस की वैल्यू क्या आ गई यहाँ से माइनस वन और साइन की वैल्यू क्या आ गई हाफ, दो वैल्यूज आ गई। तो बताओ कॉस की वैल्यू माइनस वन कहाँ होती है, जीरो से टू पाई इंटरवल में, पाई पर होगी, तो एक्स बराबर क्या से क्या आ गया यहाँ से पाई, ठीक है। और साइन एक्स की वैल्यू हाफ किस किस क्वाड्रेंट में होगी बोलो, साइन एक्स पॉजिटिव होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट और सेकंड क्वाड्रेंट में, और वन बाई टू वैल्यू किसकी आती है एंगल थर्टी डिग्री की और angle pi minus pi by six यानी कि फाइव पाई बाई सिक्स है ना। ये एंगल कितना आ जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स आ जाएगा कंप्लीट एंगल, ठीक है। तो दो एंगल आ रहे हैं आपके पास, एक तो पाई बाई सिक्स और एक फाइव पाई बाई सिक्स। चल तो आगे चलते हैं। अभी क्या कह रहा है सम ऑफ सॉल्यूशन, तो इन सबका क्या करना है सम करना है, तो सम कर देते हैं। तो कितना आ जाएगा बताओ, थर्टी प्लस वन फिफ्टी कितना हो गया एक सौ अस्सी यानी कि पाई, तो पाई प्लस पाई कितना हो जाएगा टू पाई। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट होगा। चलें आगे नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है अपना।
सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है ये, if alpha beta gamma are the solution of the equation. अच्छा, उस इक्वेशन के यदि सॉल्यूशन है कौन, अल्फा बीटा गामा, तो पूछ रहा है tan alpha plus tan beta plus tan gamma का वैल्यू क्या रहा होगा। तो पहली बात तो ये समझ में आती है कि अल्फा बीटा गामा तीन सॉल्यूशन है इसके, तो अपने वैल्यू जो निकाली थी, एक वैल्यू आई थी पाई, दूसरी आई थी पाई बाई सिक्स और तीसरी आई थी फाइव पाई बाई सिक्स। और ये क्या है, अल्फा बीटा एंड गामा, तो इसको अल्फा मान लेते हैं, इसको बीटा, इसको गामा। किसी को आप अल्फा बीटा गामा मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अपने को क्या करना है, tan alpha tan beta tan gamma को ऐड करना है। तो बताओ टेन पाई की value zero, tan pi by six यानी कि टेन थर्टी कितना हो जाएगा वन बाई रूट थ्री, और tan five pi by six किस क्वाड्रेंट में आ रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, pi minus pi by six यानी कि माइनस का, चलो लिख लो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। टेन इस, इसको लिख लिया मैंने pi minus pi by six, किसको फाइव पाई बाई सिक्स को, तो क्या बन जाएगा ये माइनस का टेन थीटा यानी कि माइनस का टेन पाई बाई सिक्स, और ये कितना है वन अपॉन रूट थ्री, और ये क्या है जीरो, तो ये भी वन अपॉन रूट थ्री आने वाला है, ये भी क्या आ गया जीरो। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है इसका मतलब थर्ड। ठीक है, चलें आगे। वन किसका अपना सेक्शन बी का। तो देखो which of the following is are positive, तो कौन कौन से इनमें से पॉजिटिव है, तो इसके लिए आपको कंडीशन बताया क्या होती है। लॉग, लॉग की वैल्यू कब पॉजिटिव आती है, जब बेस और नंबर दोनों क्या हो, सेम साइड ऑफ यूनिटी होते हैं, और यदि अपोजिट साइड ऑफ यूनिटी है तो फिर क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू नेगेटिव आती है। जैसे मैं आपसे बोल रहा हूं, मान लो log of a to the base b, तो ए और बी यदि दोनों ही वन से बड़े हैं या दोनों ही वन से छोटे हैं, बट ऑब्वियसली जीरो से बड़े होंगे, है ना, तो ए और बी दोनों यदि वन से बड़े हैं या फिर वन से छोटे हैं तो, तो क्या कैसी वैल्यू आएगी लॉग की, पॉजिटिव। और यदि ए वन से बड़ा है और बी वन से छोटा है या उल्टा है, ए वन से बी वन से छोटा है और ए वन से बड़ा है, तो इसकी वैल्यू कैसी आएगी, नेगेटिव आएगी, आपको पता है ये चीज है ना। तो शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले टेन वन, यहाँ पे वन क्या है, रेडियन। टेन वन रेडियन की वैल्यू कितनी होगी बताओ, वन से तो बड़ी होगी। टेन सत्तावन डिग्री क्या होता है, वन से बड़ा होगा। और साइन वन रेडियन कितना होगा, जो भी हो वन से तो छोटा ही होगा, क्यों, क्योंकि साइन नाइनटी की वैल्यू कितनी होती है वन। अब ये वन से छोटा है, ये वन से बड़ा है, तो ये वैल्यू कैसी आ गई आपकी बेटा, नेगेटिव। तो ये ऑप्शन इसका सही नहीं है। नेक्स्ट कॉस वन रेडियन वन से छोटा होगा और ये वैल्यू वन से बड़ी आ रही है, छोटी आ रही है, देख लें, चेक कर लें। देखो टेन थ्री रेडियन है ना, टेन थ्री रेडियन का मतलब क्या हो गया, टेन वन सेवेंटी वन डिग्री के आसपास, तो इसका मतलब क्या हो गया, सही है ना, तो क्या हो गया इसका मतलब टेन एक सौ अस्सी माइनस नौ लिख दिया इसको, तो one minus tan nine degree. Second quadrant में टेन कैसा होता है, नेगेटिव होता है, तो टेन नाइन डिग्री घटा दिया है ना, माइनस टेन नाइन डिग्री हो गया। तो one minus tan nine degree value क्या आएगी, वन से छोटी आएगी। टेन नाइन डिग्री कितना होगा, जीरो से जस्ट बड़ा है ना, जीरो से वन के बीच में वैल्यू होती है किसकी, टेन की, जीरो से लेके फोर्टी फाइव डिग्री तक। तो वन माइनस टेन क्या हो जाएगा, वन से छोटा होगा, और ये भी वन छोटा था, इसका मतलब ये कैसा आने वाला है आपका, पॉजिटिव आने वाला है। तो पॉजिटिव आएगा तो इसका मतलब क्या हो गया, ये ऑप्शन इसका सही हो सकता है। इसको भी चेक कर लेते हैं। साइन एटीन डिग्री, साइन अठारह डिग्री कितना होता है, root five minus one upon four, into में क्या हो रहा है, टू हो रहा है, तो ये हो जाएगा root five minus one upon two आ जाएगा। अब ये वैल्यू कितनी आ रही है जरा चेक करो, root five minus one upon two, तो ये two point two three minus one, तो two point two three minus one कितना हो जाएगा बोलो, ये आ जाएगा 1.23 अपॉन में कितना है 2, तो ये वैल्यू क्या आ रही है 1 से छोटी। इसको भी चेक करो, टेन पंद्रह डिग्री, टेन पंद्रह डिग्री क्या हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री, तो टू माइनस रूट थ्री भी क्या है 1 से छोटा है, ये भी 1 से छोटा है, इसका मतलब ये वैल्यू भी पॉजिटिव आने वाली है। ये वैल्यू कैसी है पॉजिटिव, ये भी सही है, इसका मतलब ऐसे इसको चेक कर लेंगे अपन। बताओ कॉट पाई बाई एट कितना होगा, कॉट साढ़े बाईस डिग्री कितना हो जाएगा root root two plus one, तो ये तो 1 से बड़ा है, और इसको निकाल लोगे ये कितना है चौवन डिग्री, तो साइन चौवन की वैल्यू क्या होगी कॉस छत्तीस के बराबर, और कॉस छत्तीस की वैल्यू क्या होती है root five plus one upon four होती है। तो क्या हो रहा है ये, ये 1 से छोटा आ रहा है 1 से बड़ा आ रहा है, चेक करो two point two three plus one, two point two three plus one का मतलब हो गया थ्री पॉइंट टू थ्री, यानी कि लेस देन 1 आ रहा है ये, और ये 1 से छोटा है और ये 1 से बड़ा है, तो इसका मतलब ये भी कैसा आ रहा है नेगेटिव आ रहा है, तो इसका मतलब ये भी ऑप्शन इसका सही नहीं है। तो option number 2 and 4 are correct. चलें आगे, चलो सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि 3 साइन बीटा इक्वल है sine of 2 alpha plus beta then क्या होगा। तो देखो क्या करेंगे, है ना, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो अपने को, आपने बेसिक में क्या पढ़ा होगा, एक टॉपिक पढ़ा था बेसिक मैथमेटिक्स में रेशियो एंड प्रोपोर्शन, वहां से एक आता है कंपोनेंट और डिविडेंडो, जो काफी ज्यादा हेल्पफुल है इन सभी क्वेश्चंस में, है ना। तो देखो नीचे क्या ले आए अपन साइन बीटा, तो आप समझ जाओ, है ना, अल्फा प्लस बीटा आ रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, इसमें मैं सी एन डी लगाऊंगा, तो जब मैं टू अल्फा प्लस बीटा में से माइनस करूंगा बीटा को तो अल्फा प्लस बीटा बन जाएगा, और जब जो नहीं जब ऐड करेंगे तो बन जाएगा अल्फा प्लस बीटा, और जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या बचेगा अल्फा बचेगा, है ना। तो ये आपको फील आ जानी चाहिए क्वेश्चन को देखते ही। तो लगा दो इसमें सी एन डी कंपोनेंट और डिविडेंडो, क्या कहता है three plus one upon three minus one equal to में क्या आ जाएगा बताओ, जब प्लस करोगे तो क्या बनेगा sine C plus sine D, और sine C plus sine D क्या होता है two sine C plus D by two, तो अल्फा प्लस बीटा बचेगा, cos C minus D by two तो क्या बचेगा अल्फा, और नीचे माइनस करोगे तो sine C minus sine D क्या हो जाएगा टू कॉस, पहले क्या आता है कॉस आता है, two cos C plus D by two और sine C minus D by two, तो अल्फा बचेगा, ठीक है। तो 2 से 2 कट गया, three plus one four, three minus one two, तो यहाँ बचेगा 2, ऊपर कितना आ गया साइन और यहाँ कॉस, तो क्या बन गया ये टेन अल्फा प्लस बीटा। अब ये क्या बन गया कॉट, लेकिन आप इसको कॉस को नीचे लेके जाओ साइन के तो क्या बन जाएगा टेन, तो नीचे आ जाएगा टेन अल्फा, टेन अल्फा को इधर ले आओ तो टेन अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या आ गया two tan alpha, tan alpha plus beta बराबर टू टेन अल्फा। एक तो ये ऑप्शन सही हो गया अपना, है ना। अब चेक कर लेते हैं बाकी ऑप्शन भी सही है कि गलत है ना। तो एक काम करो साइन अल्फा प्लस बीटा चाहिए ना अगले में ऑप्शन में, तो एक काम करो साइन अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकाल लो यहाँ से और वहां रख के चेक कर लो, है ना। तो साइन अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आएगी देखो, टू टेन अल्फा बराबर टेन को लिख दिया मैंने साइन अपॉन कॉस की फॉर्म में, है ना, तो sine alpha plus beta upon में कॉस अल्फा प्लस बीटा आ गया। तो बताओ साइन अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ से रखोगे उठा के, ये आ जाएगी टू साइन बीटा बराबर क्या हो जाएगा साइन अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या आएगी two tan alpha into cos alpha plus beta और इंटू में क्या है कॉस अल्फा, ठीक है। तो देखो टेन अल्फा को लिख दो, क्या ये लेके आना है ना अपने को, तो इसको रहने दो, है ना, ये आएगा तो तो सही है, नहीं तो नहीं सही है, है ना। तो करो सॉल्व, कॉस अल्फा और ये क्या है sine tan alpha, sine upon cos लिखोगे तो क्या बचेगा two sine alpha into cos alpha plus beta, और इसका जो कॉस अल्फा है वो उससे कट जाएगा टेन वाले से, है ना, तो ये बच गया अपने पास। अब ये आ रहा है क्या टू साइन बीटा की, चेक करो तो देखो ये क्या आ रहा है two sine A cos B, two sine A cos B को अपन क्या लिखते हैं साइन ए प्लस बी, तो कितना हो गया two alpha plus beta plus sine A minus B, तो माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा साइन ऑफ माइनस बीटा। अब sine two alpha plus beta की वैल्यू कितनी थी यहाँ से थ्री साइन बीटा है, तो इसको रख दो यहाँ पे थ्री साइन बीटा लिख दिया, plus sine of minus theta क्या होता है माइनस साइन थीटा, तो माइनस साइन बीटा, तो कितना बच गया ये टू साइन बीटा बच गया। टू साइन बीटा के इक्वल है क्या, बिल्कुल है, इसका मतलब सेकंड ऑप्शन भी सही है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। ऐसी कॉस अल्फा प्लस बीटा को रख के देख लो आप, है ना, यहाँ से क्या करना पड़ेगा आपको कॉस अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकालनी है, उसको पुट कर लेना, सेम काम करना है। ऐसे ही यहाँ पर भी साइन अल्फा प्लस बीटा, तो ये तो ऑप्शन इसका सही नहीं है, बट ये इसका ऑप्शन सही आएगा, आप चेक कर लोगे इसको, है ना, ऐसे करना है। चलो चलें आगे, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है देखो, इफ x बराबर sec phi minus tan phi और y बराबर cosec phi plus cot phi, then क्या होगा, कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखो क्या करेंगे, क्या कह रहा है ये x इक्वल टू है sec phi minus tan phi, तो एक काम करो पहले तो सिंप्लीफाई कर लो थोड़ा सा, है ना, इजी रहे। तो क्या हो जाएगा ये, क्योंकि अभी मैं वैल्यू रखूंगा सीधे तो क्वेश्चन काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, है ना, तो इसलिए क्या है पहले थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो x की वैल्यू क्या आ गई यहाँ से, x की वैल्यू है one upon cos phi minus sine upon cos phi, clear. तो x की वैल्यू क्या बन गई वन माइनस साइन अपॉन में कॉस, और इसको आपको सिंप्लीफाई करना आता है one minus sine upon cos कैसे करते थे याद है, है ना, जब आपको बताया गया है क्या कि वन प्लस माइनस साइन की फॉर्म हो तो उसको अपन होल स्क्वायर में कन्वर्ट कर सकते हैं किसके, हाफ एंगल के। तो वन माइनस साइन को आप क्या ले सकते हो, sine square phi upon two plus cos square phi upon two minus sine का half angle formula two sine phi by two cos phi by two, और नीचे क्या हो गया कॉस का बोलो क्या हो जाएगा formula cos phi by two cos square phi by two minus sine square phi by two. तो ये देखो ऊपर तो होल स्क्वायर बन जाएगा और नीचे क्या है a square minus b square. तो आपने करा होगा ये सिंप्लीफाई करके क्या बनता है तो ये बचेगा कुल मिला के cos phi by two minus sine phi by two, क्योंकि ऊपर तो होल स्क्वायर है, और नीचे क्या बनेगा a square minus b square, तो a minus b into a plus b, तो माइनस वाला कट जाएगा, बस प्लस वाला बचेगा नीचे साइन फाइव बाई टू, ठीक है ना। अब देखो ध्यान से आप ऊपर नीचे कॉस फाइव अपॉन टू से डिवाइड कर दो तो क्या बन जाएगा ये one minus tan phi by two upon one plus tan phi by two, तो ये बन जाएगा आपका एक्स बराबर टेन pi by four minus five by two. ये चीज आपको सॉल्व करनी है थोड़ा सा, है ना, सॉल्व करना है, सॉल्व कर लोगे। तो ये किसकी वैल्यू आ रही है, एक्स की। सेम विद वाई, वाई को भी आप सिंप्लीफाई करें तो वाई की वैल्यू क्या है, cosec phi plus cot phi, तो ये क्या बन जाएगा one plus cos phi upon में साइन फाई, ये आ जाएगा सिंप्लीफाई करके साइन कॉस में चेंज करके। अब वन प्लस कॉस फाई क्या होता है, two cos square phi by two, और नीचे क्या हो जाएगा two sine phi by two into cos phi by two. तो कॉस से कॉस कैंसिल आउट हो गया, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, कॉस अपॉन साइन क्या बन गया कॉट, तो ये आ जाएगा कॉट फाइव अपॉन टू। अब इसको रख के देख लेते हैं ना, आ जाओ आ जाओ। तो सबसे पहले क्या किसकी बात करें बताओ, y की वैल्यू आ गई, x की वैल्यू आ गई, तो रख के देख लेते हैं। तो x equal to y plus one upon, अच्छा क्या आ रहा है, y plus one upon y minus one, तो चेक कर लो, तो क्या हो जाएगा cot phi upon two plus one upon cot phi upon two minus one. तो उसको टेन में चेंज कर लेंगे तो क्या बन जाएगा one plus tan phi upon one minus tan phi by two, तो वो क्या बन जाएगा tan pi by four plus, ये क्या बनेगा आपका tan pi by four plus phi by two. लेकिन अपने को x क्या दे रखा था, tan pi by four minus दे रखा था, इसका मतलब ऊपर माइनस होना चाहिए और नीचे प्लस होना चाहिए, इसका मतलब ये ऑप्शन सही है इसका। चेक कर लें, कोई दिक्कत नहीं, चेक कर लो। वन माइनस क्या बन जाएगा ये टेन फाइव बाई टू और नीचे one plus tan five two, समझ गए ना कैसे हुआ। यहाँ पे कॉट लिखा आपने, कॉट को चेंज कर दिया वन अपॉन टेन में, है ना, तो ये वैल्यू आ गई। अब ये वैल्यू हमने रख दी किसकी, वाई की, तो सॉल्व करके आ रही है tan pi by four minus five by two. क्या ये एक्स है? बिल्कुल ये एक्स है साहब, तो ये क्या आ गया इक्वल टू एक्स आ गया इसका मतलब, तो इसका मतलब ये ऑप्शन सही है। अब इससे ये वाला ऑप्शन चेक करना है तो एक काम करो आप, है ना, इससे वैल्यू रख के देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक्स की जो वैल्यू ना काफी टफ है अपने आप में यहाँ पर रखने में, क्योंकि पहले से क्या है टेन पाई फोर प्लस है तो एलसीएम लेना पड़ेगा। तो आप क्या करो सीधे इसको कंपोनेंट और डिविडेंडो लगा दो किसमें, इस वाले में। यदि ये सही है तो ये भी सही होगा, तो आ जाएगा इससे ये रिलेशन, तो लगा दो इसमें कंपोनेंट और डिविडेंडो। इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो क्या मान लिया वन, तो क्या हो जाएगा बोलो x plus one upon x minus one बराबर न्यूमिनेटर प्लस डिनोमिनेटर, तो कितना हो जाएगा टू वाई, नीचे क्या आएगा न्यूमिनेटर माइनस डिनोमिनेटर, तो वाई से वाई कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या बचेगा माइनस का टू, तो क्या हो गया टू से तो टू कट गया, इस माइनस को यहाँ मल्टीप्लाई कर दो तो क्या बन जाएगा ये x plus one upon one minus x, उल्टा हो जाएगा, तो वाई की वैल्यू ये आ रही है one plus x upon one minus x, क्या यही आ रहा है? बिल्कुल, इसका मतलब ये ऑप्शन भी सही है। अब लास्ट वाला ऑप्शन चेक कर लेना, ये भी सही है ना, मल्टीप्लाई कर लोगे क्रॉस मल्टीप्लाई आ जाएगा। चलें आगे, चलो क्वेश्चन नंबर फोर्थ। हम्म, क्या कह रहा है देखो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में, सबसे पहले साइन गिवन है और कह रहा है then the value of expression this, sine given है और वैल्यू ऑफ एक्सप्रेशन पूछ रहा है, तो क्या किया जाए बताओ।
यस आ जाओ। तो एक बताओ साइन की वैल्यू कैसी दे रखी है आपको, पॉजिटिव दे रखी है। अब साइन पॉजिटिव है और क्वाड्रेंट अपने को दे नहीं रखा कि अल्फा किस क्वाड्रेंट में है, तो साइन यदि पॉजिटिव है तो किस किस क्वाड्रेंट में हो सकता है, alpha may be in first quadrant and alpha may be in second quadrant, पहले और दूसरे किसी भी चतुर्थांश में हो सकता है। तो इसका मतलब क्या हो गया, टेन अल्फा की जो वैल्यू होगी वो पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी। पहली बार मैंने क्या मान लिया, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, कौन, साइन अल्फा। साइन अल्फा यदि फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा तो यहां से when alpha belongs to first quadrant, तो बताओ क्या आ जाएगा यहां से आंसर इसका, ये आ जाएगा आपका सिंपल सी बात टेन अल्फा। टेन अल्फा कितना आ जाएगा बोलो, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो वो क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। और कॉस अल्फा चाहिए, कॉस अल्फा क्या आएगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो कितना हो जाएगा फोर अपॉन फाइव। चलो वैल्यू रख दो, वैल्यू रखोगे कितना आएगा, टेन अल्फा की वैल्यू कितनी हो गई three upon four, sine alpha की वैल्यू कितनी है अपने पास three upon five minus cos alpha की वैल्यू कितनी है फोर अपॉन फाइव। थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं क्या आंसर आ रहा है। तो ये कितना हो गया ऊपर थ्री अपॉन फोर और नीचे आ गया माइनस का वन अपॉन फाइव, सही है। तो ये सॉल्व करके आ रहा है अपना माइनस का तीन पंजे पंद्रह अपॉन में फोर, माइनस का फिफ्टीन अपॉन फोर आ रहा है। ऑप्शन नंबर सेकंड सही है इसका मतलब। अब चेक करते हैं सेकंड क्वाड्रेंट के लिए, जब अल्फा किसको बिलोंग कर रहा है सेकंड क्वाड्रेंट को, तो सेकंड क्वाड्रेंट में होगा तब क्या होगा बोलो, टेन तो नेगेटिव आएगा, तो टेन अल्फा कितना हो गया अपना माइनस का थ्री बाई फोर, और कॉस अल्फा भी नेगेटिव होगा सेकंड क्वाड्रेंट में, तो कितना हो गया माइनस का फोर अपॉन फाइव। वैल्यू रख दो आप, सॉल्व कर लो, तो टेन अल्फा कितना हो गया माइनस का थ्री बाई फोर अपॉन में साइन अल्फा कितना है three upon five, minus minus plus हो जाएगा फोर अपॉन फाइव। इसको आप सॉल्व कर लो, तो नीचे नीचे कितना हो गया सात, सात चौक अट्ठाईस, और ऊपर कितना हो गया पांच, पांच तिया पंद्रह, तो माइनस का पंद्रह बटे अट्ठाईस। तो कौन सा ऑप्शन आएगा इसका मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ आएगा, सही है ना, नॉर्मल से एकदम बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं है। चलें आगे चलें, question number fifth. Question fifth में देखो क्या कह रहा है ये, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कह रहा है आपसे equation of this has real solution. ये इक्वेशन रियल सॉल्यूशन रखती है एक एक किस इंटरवल के लिए ना, पूछ रहा है कि एक क्या क्या हो सकता है कि जिसके लिए इसके रियल सॉल्यूशन एग्जिस्ट करते हो, यानी कि वास्तविक हल हो सकते हैं। तो करते हैं शुरू। देखो सबसे पहली बात, साइन की पावर सिक्स प्लस कॉस की पावर सिक्स आपको दिखा जैसे ही, तो आपको दिमाग में एक ही बात आनी चाहिए, क्या आनी चाहिए एक ही बात, कि इसको आप क्या लिख लो one minus three sine square cos square, एक ही आपको रेंज निकालनी है, तो पहले इसको सिंगल टर्म में ले आते हैं ना, किसको, वेरिएबल को, एक्स को। अब इसको क्या लिख लो आप, फोर से मल्टीप्लाई करके फोर से डिवाइड कर लो, तो four sine square cos square हो गया बराबर में ए स्क्वायर, तो कितना आ गया one minus three by four, ये हो गया टू साइन कॉस का होल स्क्वायर बराबर में क्या आ गया ए स्क्वायर। तो यहाँ से क्या आ जाएगा one minus three upon four into sine square two x equal to में क्या है ए स्क्वायर। तो यहाँ से क्या आ जाएगा ये one minus a square equal to three by four sine square two x, four upon three से मल्टीप्लाई कर लें पूरे को, तो कितना हो जाएगा बोलो four upon three into one minus a square equal to में क्या हो गया sine square two x, ठीक है। अब बताओ साइन एक्स की रेंज क्या होती है, माइनस वन से plus one, sine square two x की हो जाएगी जीरो से वन, तो sine square x two x की रेंज दी जीरो से वन होगी, तो जीरो से वन रेंज होगी किसकी, इसकी, तो four upon three into one minus a square हो गया। अब निकालोगे रेंज आराम से यहाँ से, पहले थ्री अपॉन फोर से मल्टीप्लाई कर लेना, तो यहाँ तो थ्री अपॉन फोर आ जाएगा, क्या बच गया one minus a square, one घटा दो सब में से, तो वन घटाओगे तो ये आ जाएगा आपका माइनस का वन बाई फोर। अब माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो ये तो प्लस का हो गया और ये भी प्लस का हो गया, और साइन ऑफ इनइक्वलिटी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। जब भी हम किसी भी इनइक्वलिटी को क्या करते हैं, माइनस साइन से मल्टीप्लाई करते हैं बोथ साइड्स, तो क्या होता है, साइन ऑफ इनइक्वलिटी चेंज हो जाता है। तो ये आ रहा है, तो इससे तो क्या आ जाएगा बताओ, डबल इनइक्वलिटी बन गई, तो यहाँ से तो क्या आ जाएगा a square less than one, तो यहाँ से तो क्या आ जाएगा छोटे से बड़ा रूट, यानी कि माइनस वन से प्लस वन आ जाएगा यहाँ से, है ना, क्लोज इंटरवल में। और यहाँ से क्या आ जाएगा, जब ग्रेटर देन का साइन है तो a belongs to minus infinite से माइनस का one upon two union close interval है ना, union close interval one by two से इनफाइनाइट। तो इसको देख लोगे आप कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखो इस इंटरवल में इन दोनों का इंटरसेक्शन लोगे तो इंटरसेक्शन लेने के बाद बताओ क्या होगा, दोनों का इंटरसेक्शन लेंगे तो ये माइनस वन से प्लस वन है और ये यहाँ से यहाँ तक है, तो दोनों का इंटरसेक्शन आएगा माइनस वन से minus one by two union one by two से वन, ठीक है ना, ये आ रहा है इसका इंटरवल। अब चेक कर लेते हैं कौन सा सेटिस्फाई कर रहा है इंटरवल इसको। तो ए की वैल्यू माइनस वन से माइनस थ्री बाई फोर, ये बिल्कुल इसमें इंटरवल में आ रही है, इसका मतलब ये ऑप्शन इसका सही है, हो सकता है ऐसा ऐसा होगा तो इसके वास्तविक हल हो सकते हैं। सेकंड है माइनस वन से माइनस वन बाई टू, ये भी ऑप्शन हो सकता है इसका, बिल्कुल सही है। थ्री बाई फोर से वन, ये उसमें आ रहा है, ये भी ठीक है। माइनस हाफ से प्लस हाफ, नहीं ये तो आ ही नहीं रहा है ना, तो इसका मतलब तीन ऑप्शन सही होंगे। चले आगे, चलो हाँ भाई देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, if cos x equal to tan y, cos y equal to tan z and cos z equal to tan x, then कौन सा ऑप्शन अपना सही है। तो अपने को जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें क्या है, sin x, sin y और sin z की वैल्यू पूछी गई है, और लास्ट में कह रहा है cos x into cos y into cos z किसके इक्वल रहा होगा, ठीक है। तो सबसे पहले अपन ने क्या किया, देखा sin x निकालना है, मान लो मेरे को यदि sin x निकालने का मतलब क्या हो गया, मेरे को x चाहिए, ठीक है ना, x चाहिए तो क्या हो जाएगा, देखो cos x है यहाँ पर, यहाँ y और z में रिलेशन है और यहाँ z और x में रिलेशन है, तो क्या करो z की हेल्प से यहाँ से tan x ले आओ tan z की जगह, और फिर x और y में आ जाएगा तो y को रिप्लेस कर देंगे। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले मैंने इसका स्क्वायरिंग कर ली, किसकी, इसकी, तो क्या हो जाएगा बताओ, सेकंड की स्क्वायरिंग करेंगे तो cos स्क्वायर y बराबर tan स्क्वायर z, और यहाँ पर आ जाएगा cos स्क्वायर z बराबर tan स्क्वायर x, ठीक है। तो cos square z equal to क्या आ रहा है, tan स्क्वायर x आ रहा है। तो एक बात बताओ, cos और tan में रिलेशन लेके आना है तो इसका मैं रेसिप्रोकल कर दूं तो क्या हो जाएगा, ये sec स्क्वायर z हो जाएगा इक्वल टू में क्या आ गया tan स्क्वायर x। दो तीन पार्ट में होगा क्वेश्चन, इसलिए थोड़ा सा ध्यान से देखें। sec स्क्वायर z आ गया, अब इसको क्या लिख सकता हूं मैं, one plus tan square z, तो one plus tan square z आप लिखोगे तो tan स्क्वायर z बराबर क्या चला जाएगा, tan square x minus one चला जाएगा, सही बात है। तो tan square x minus one उठा के यहाँ रख दूं मैं, तो मेरे पास आ गया cos स्क्वायर y बराबर tan square x minus one, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा कुछ यहाँ रेसिप्रोकल नहीं किया मैंने ना, तो यहाँ पे क्या आएगा, इसका मतलब कॉट आएगा, कॉट स्क्वायर एक्स, और यहाँ पे क्या आ जाएगा cot square x minus one. तो ये क्या आ गया इसका मतलब यहाँ पर पुट होके cot square x minus one, ठीक है। इसको रब कर दें, कॉस स्क्वायर वाई बराबर टेन स्क्वायर जेड, और टेन स्क्वायर जेड की अलग जगह लिख दिया मैंने cot square x minus one, और ये कितना है कॉस स्क्वायर वाई, ठीक है। आगे समझ बात, तो देखो अब कॉस स्क्वायर वाई आ गया। अब कॉस स्क्वायर वाई को मेरे को टेन वाई में लेके जाना है, तो एक काम करें आप इसका स्क्वायर करें तो क्या मिलेगा, कॉस स्क्वायर एक्स बराबर टेन स्क्वायर वाई, इसका भी रिप्लेस, इसको भी रेसिप्रोकल कर दो तो सेक स्क्वायर एक्स बराबर क्या हो जाएगा, टेन का उल्टा कॉट, तो ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर वाई, ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर वाई। या आपको क्या करना है, एक काम करते हैं ना, सेक में लेके जाना है कॉस में लेके जाना है, तो एक काम करो आप, बोलो क्या करोगे, एक काम ये कर लो, टेन स्क्वायर वाई है, इसको लिख दो sec square y minus one, क्या लिख दो sec square y minus one लिख दिया। अब अपने पास क्या है कॉस स्क्वायर वाई और ये क्या है सेक स्क्वायर वाई, इसका क्या करते हैं हमारा रेसिप्रोकल, तो आ जाएगा ये, तो बताओ क्या आ जाएगा, सेक स्क्वायर वाई की जगह लिख दिया मैंने one upon cot square x minus one minus one, ये आ गया तुम्हारा कॉस स्क्वायर एक्स, बस हो गया सॉल्व। अब क्या करें बताओ, एलसीएम ले लें, तो एलसीएम लोगे तो क्या आ जाएगा one minus cot square x और प्लस हो जाएगा वन, और ये कॉट स्क्वायर एक्स इसमें आके मल्टीप्लाई जाएगा तो क्या बन जाएगा बताओ, ये आ गया आपका cos square x into cot square x minus one, ठीक है, ये कर लिया। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो आप, तो एक काम करो इसको कॉस अपॉन साइन में लिख लो और कॉस अपॉन साइन करके कन्वर्ट कर लो पूरा, ठीक है ना। तो देखो क्या करेंगे, cos square x into cot square x minus one को क्या लिख लिया बताओ, cos square upon sine square minus one equal to में क्या है टू माइनस कॉट स्क्वायर, इसको लिख दो cos square upon sine square, ठीक है। या फिर एक काम करें ना अपन, एक काम करते हैं, एक मिनट रुको, है ना, है ना, डबल डबल सॉल्व करना पड़ेगा फालतू। तो क्या करो आप कॉट स्क्वायर एक्स को यहीं की यहीं चेंज कर लो, किसमें, cos square upon sine square में। तो ये क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर बराबर one upon cos square minus sine square और ऊपर चला जाएगा साइन स्क्वायर, माइनस का क्या है वन, वन को आप इधर ले आओ तो क्या हो जाएगा one plus cos square into cos square minus sine square, क्या लिख दोगे वन माइनस, या ऐसा करो कॉस में करो तो two cos square minus one equal to क्या बच गया साइन स्क्वायर। अब इसको आप मल्टीप्लाई कर लो, क्या आ गया टू कॉस की पावर फोर माइनस का कॉस स्क्वायर माइनस का कॉस स्क्वायर और क्या आ रहा है बोलो माइनस का वन, टू कॉस की पावर फोर हो गया, माइनस का कॉस स्क्वायर प्लस का कॉस टू कॉस स्क्वायर, तो प्लस का कॉस स्क्वायर बचेगा और क्या हो गया माइनस का वन इक्वल टू में क्या आ रहा है साइन स्क्वायर, उसको भी लिख दो आप क्या वन माइनस कॉस स्क्वायर, ठीक है, क्या लिख दिया वन माइनस कॉस स्क्वायर। अब कॉस स्क्वायर को एक तरफ ले लो और इसको सॉल्व कर लो, तो टू कॉस की power four plus two cos square minus two बराबर जीरो, टू से डिवाइड कर दो तो क्या बन गया कॉस की power four plus cos square minus one बराबर जीरो। अब यहाँ से कुछ नहीं करना अपने को, कॉस की वैल्यू निकालनी है। अब आप जिससे चाहो उससे निकाल लो, इसको मैं डिलीट कर दूं, यहाँ से हटा दूं, देखो इसको बिठा रहा हूं मैं, है ना, जरूरत नहीं है इसकी। आ जाओ, तो कॉस स्क्वायर की वैल्यू निकालो आप। कॉस स्क्वायर में क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है, तो कॉस स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी माइनस बी, है ना। कॉस में क्या है, बाई क्वाड्रेटिक, बट कॉस स्क्वायर में क्या है, क्वाड्रेटिक, है ना। तो minus b plus minus under root b square minus का फोर ए सी होगा, तो प्लस का फोर हो गया अपॉन में टू ए। तो ये वैल्यू कितनी आ गई आपकी, कॉस स्क्वायर की दो वैल्यू आ रही है, माइनस वन, एक प्लस में और एक माइनस में। बट आप ध्यान से देखो तो कॉस स्क्वायर की वैल्यू नेगेटिव तो होगी नहीं, तो माइनस वाली वैल्यू को अपन रिजेक्ट कर देंगे, तो वैल्यू क्या रह जाएगी, सिर्फ root five minus one upon two. तो root five minus one upon two रह जाएगी किसकी वैल्यू, कॉस स्क्वायर की। कॉस स्क्वायर की वैल्यू आ रही है root five minus one upon two. तो कॉस की वैल्यू क्या होगी, कॉस की वैल्यू होगी आपकी plus minus root five upon one, root five minus one upon two. तो इसको मैंने ले लिया root five minus one upon two under root में, ठीक है ना। तो कॉस की वैल्यू आ गई है। अब देखो एक बात समझो, ये कॉस की वैल्यू आ रही है, तो अभी मैंने कॉस की वैल्यू क्या ले लिया, under root of root five minus one upon two. मैंने क्या किया, एक ट्रायंगल बना लिया जिससे कि मेरे को थोड़ा इजी हो जाए सॉल्व करने में। ये भी बात कर रही है कॉस एक्स की, ठीक है। तो कॉस एक्स की वैल्यू क्या होती है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, तो under root of root five minus one upon root two, है ना। रेशियो को मैंने सीधे कंसीडर कर लिया है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा two minus two plus one three, तो ये आ जाएगा थ्री माइनस रूट फाइव। बोलो सही है, ये आ गया परपेंडिकुलर। अब आपको क्या चाहिए इसमें, साइन एक्स चाहिए। साइन एक्स क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो साइन एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी बताओ, साइन एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी, इसको हटा दो यहाँ से सबको, है ना। साइन एक्स की वैल्यू क्या आ रही है बताओ, साइन एक्स की वैल्यू आ रही है अपनी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, यानी कि under root of three minus root five upon में क्या हो गया रूट टू, ऊपर नीचे रूट टू से मल्टीप्लाई करो आप इसको, यानी कि टू से रूट के अंदर, रूट के अंदर टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा बताओ, यहाँ तो आ जाएगा आपका थ्री टू जा सिक्स और माइनस का कितना है टू रूट फाइव, ठीक है। और नीचे कितना आ जाएगा, एक मिनट, रूट टू, ये क्या आएगा टू आएगा ना, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, है ना। होल अंडर रूट कर दिया मैंने ना, तो इसलिए क्या है नीचे से रूट हटा दिया रूट टू से, तो नीचे कितना आएगा टू टू जा फोर, यानी कि फोर आ गया। तो ऊपर वाला देखो परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है किसका, रूट फाइव माइनस वन का, तो ये बन जाएगा रूट से बाहर आ जाएगा रूट फाइव माइनस वन और नीचे कितना आ गया टू। अब आप देखो ध्यान से, साइन एक्स की वैल्यू आ रही है root five minus one upon two, इसको यदि टू मिल जाए, इसको यदि टू मिल जाए ऊपर और नीचे, तो मल्टीप्लाई करने से ऊपर नीचे टू से क्या बन जाएगा ये root five minus one upon four, और ये वैल्यू किसकी होती है साइन में अठारह डिग्री की, तो ये हो जाएगा टू साइन एटीन डिग्री, ठीक है। किसकी वैल्यू आ गई है, साइन एक्स की वैल्यू आ गई, तो पहला ऑप्शन इसका मतलब इसका सही है। सेकंड ऑप्शन के लिए क्या करेंगे, देखो ध्यान से आप, अब आप समझो इस चीज को, है ना, अब आप इस चीज को समझो, इसको मैं समझा दिया आपको। अब देखना, अब पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है ना, अब क्या करना है आपको, देखो देखना ध्यान से, है ना। अब आ जाओ, कॉस एक्स आपके पास, साइन एक्स आपके पास आ चुका है। बात किसकी हो रही है, साइन वाई पूछ रहा है आपसे, यानी क्या पूछ रहा है, साइन वाई का मतलब क्या हो गया, साइन वाई का मतलब हो गया टेन वाई से रिलेटेड। तो टेन वाई की वैल्यू क्या है, कॉस एक्स। तो बताओ मेरे को टेन वाई कितना हो जाएगा, यहाँ से कॉस एक्स हो जाएगा। अब कॉस एक्स की वैल्यू क्या आएगी, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो under root of root five minus one upon two, ठीक है। तो बताओ ये कौन है, टेन वाई, निकालना क्या है अपने को, साइन वाई। तो ये क्या आ रहा है अभी, इससे इस वाई की हेल्प से क्या निकाल लूं मैं बताओ, वैल्यू निकाल लूं किसकी, साइन वाई की। तो बताओ वाई एंगल के लिए क्या बनेगा, ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये हो गया under root of root five minus one और ये हो जाएगा रूट टू। तो हाइपोटेन्यूज कितना आ जाएगा बताओ, perpendicular square plus base square, तो ये आ गया वन प्लस रूट फाइव का अंडर रूट, ठीक है। अब क्या चाहिए आपको बताओ, साइन वाई चाहिए, तो साइन वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, साइन वाई की वैल्यू आ जाएगी perpendicular upon hypotenuse, that is under root of root five minus one upon root five plus one, ठीक है। रैशनलाइज कर दो, तो रैशनलाइज करोगे तो ऊपर तो बन गया होल स्क्वायर, यानी कि रूट फाइव माइनस वन बाहर आ जाएगा रूट से, और नीचे हो जाएगा फोर, फोर का अंडर रूट टू, ठीक है। तो ये क्या आ गया, साइन वाई आ गया। अगेन इसको टू से आप मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो तो क्या बन जाएगा टू, और वो क्या हो गया साइन अठारह डिग्री। साइन अठारह को क्या लिख सकते हो आप, कॉस सेवेंटी टू, इसका मतलब सेकंड ऑप्शन भी इसका सही है। आ जाओ थर्ड ऑप्शन पर। अब यही काम थर्ड के लिए करना है, बताओ थर्ड के लिए क्या करेंगे, कॉस जेड किसके इक्वल है, टेन एक्स के, तो यहाँ से आप टेन एक्स निकालो और टेन एक्स निकाल के किसके इक्वल कर दो, कॉस जेड के। फिर एक और ट्राइंगल बना के उसमें क्या ले लोगे आप, एंगल जेड ले लोगे। सही समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है ना। यहाँ पे क्या है, cos z equal to tan x, तो कॉस जेड बराबर क्या हो जाएगा यहाँ से टेन एक्स, और टेन एक्स की वैल्यू क्या आएगी, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि under root of three minus root five upon root five minus one, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ गया, परपेंडिकुलर अपॉन, ये क्या हो गया, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज हो गया कॉस जेड का। तो बेस कितना है, under root of three minus root five upon hypotenuse कितना है, under root of root five minus one. ऐसी परपेंडिकुलर निकाल लोगे और उसके बाद क्या आ जाएगा आपके पास, बोलो क्या आ जाएगा, कॉस जेड आ जाएगा, और कॉस जेड आ जाएगा तो क्या निकाल लोगे वहां से फिर साइन जेड, साइन जेड क्या आ जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज हो जाएगा, कर लोगे सेम हो जाएगा। फिर cos x cos y cos z की वैल्यू चेक करनी है आपको, तीनों को मल्टीप्लाई करके देख लेना आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है। चलें आगे, चलो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, देखो क्या कह रहा है। यस, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में क्या कह रहा है, if sin x plus cos x equal to one plus sin x cos x. Trigonometric equation में बताया हुआ है आपको क्या, कि जब आपके पास फॉर्मेट किसका हो, function of the form sin x plus cos x और sin x into cos x की फॉर्म में आ रहा है ना, तो क्या कर लोगे आप, sin x plus cos x को टी मान लो, Sine x plus cos x t मानोगे तो स्क्वायरिंग करोगे क्या हो जाएगा, one plus two sine cos बराबर टी स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, साइन कॉस आ रहा है, तो साइन कॉस की वैल्यू क्या आ जाएगी, T square minus one upon में टू। तो इस वैल्यू को उठा के रख दो वहां पर, तो ये तो टी मान लिया था, ये वन प्लस क्या हो गया, T square minus one upon two आ गया। एलसीएम ले लो, सॉल्व कर लो, तो टू टी बराबर कितना हो जाएगा, two, two plus one, two minus one, one, one plus T square upon में टू, टू वहां चला गया। अब बताओ क्या करें, T square minus two T plus one बराबर जीरो आ रहा है, तो ये तो होल स्क्वायर बन गया, तो यहाँ से टी की वैल्यू कितनी आ गई बोलो, टी की वैल्यू आ गई वन, यहाँ से होल स्क्वायर बना तो टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। और टी की वैल्यू वन आ रही है, इसका मतलब किसकी वैल्यू वन आ रही है, साइन प्लस कॉस की वैल्यू वन आ रही है। और आपको पता है इसको हम सॉल्व कैसे करते हैं, A sine x plus B cos x को कोफिशिएंट्स ऑफ साइन और कॉस, साइन और कॉस के जो कोफिशिएंट्स हैं उनको स्क्वायर के सम के अंडर रूट से अपन क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे क्या आएगा रूट टू और यहाँ भी रूट टू, तो इससे क्या होगा, अपने फॉर्मेट कन्वर्ट हो जाएगा साइन ए प्लस बी या कॉस ए माइनस बी में, ठीक है ना। तो साइन ए प्लस बी में कन्वर्ट कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको मान लिया मैंने कॉस 45, इसको मान लिया मैंने साइन 45, तो क्या बन जाएगा ये बोलो, साइन ए प्लस बी यानी कि sine x plus pi by four, और ये कितनी वैल्यू होगी, साइन पाई बाई फोर की वैल्यू होगी। तो यहाँ से क्या निकल के आ रहा है, sine x plus pi by four equal to sine pi by four. अच्छा अपने को चाहिए नहीं सॉल्विंग करना इतना, तो sine x plus pi by four equal to one by root two आ रहा है, बिल्कुल ये ऑप्शन इसका सही है। एक कॉस के फॉर्मेट भी बन सकता है, बिल्कुल सही बात है। क्या बन सकता है बताओ, इसको मान लो आप cos A cos B plus sine A sine B, cos A cos B plus sine A sine B क्या होता है, कॉस ए माइनस बी, तो क्या बन जाएगा cos x minus pi by four, तो ये ऑप्शन भी इसका बन सकता है। समझ आया कैसे? अभी मैंने क्या बनाया था, अभी मैंने बनाया था इसको sine x cos pi by four plus sine pi by four cos x equal to one by root two, है ना। अभी तो मैंने ये बनाया था, तो साइन ए प्लस बी बन गया था। अब मैं इसके लिए ये बोल रहा हूं कि आप दोनों को सेम सेम रखो, है ना, साइन के साथ साइन और कॉस के साथ कॉस। इससे क्या हुआ, cos A cos B plus sine A sine B वाला फॉर्मेट बन गया, ठीक है ना। तो कॉस ए माइनस बी बन जाएगा ये, और वो साइन ए प्लस बी बनेगा। तो पहला और चौथा ऑप्शन सही है इसका मतलब। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर क्या है, फोर्थ। फोर्थ क्वेश्चन में क्या कह रहा है, possible integral values of a for which the equation this one has real solution. A real solution रखता हो तो एक काम करो, आप साइन में कन्वर्ट कर लेते हैं पहले, क्योंकि साइन एक्स है ये कॉस टू एक्स है, तो क्या लिख लो इसको one minus two sine square x plus में क्या है a sine x equal to में क्या है टू ए माइनस सेवन। तो साइन में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, तो क्या कर लोगे two sine square minus a sine plus का टू ए माइनस का हो जाएगा एट इक्वल टू में क्या है जीरो। तो साइन में क्वाड्रेटिक बन रही है तो साइन की वैल्यू निकाल लो, क्या हो जाएगा minus b plus minus under root b square minus four a c, तो ए स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, तो four into a into c, अपॉन में क्या आएगा टू ए, तो टू इंटू टू हो गया, सही है। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ रही है बताओ, a plus minus under root, ये कितना हो गया सॉल्व करो उसको, ए स्क्वायर माइनस आठ दूनी सोलह, सिक्सटीन ए स्क्वायर और प्लस क्या हो जाएगा सिक्सटी फोर, नीचे कितना आ गया फोर, ये आ गया। तो ये किसकी वैल्यू आ रही है, साइन की वैल्यू आ रही है। अब ये वैल्यू ये किसका होल स्क्वायर बन रहा है, आप ध्यान से देखो, ए माइनस एट का होल स्क्वायर बन रहा है, तो क्या बन जाएगा ये, यहाँ लिख लें आगे, साइन की वैल्यू आ रही है a plus minus under root of a minus eight का होल स्क्वायर और नीचे कितना आ रहा है फोर, तो कितना हो जाएगा ये a plus minus a minus eight आ जाएगा रूट से बाहर, है ना, रूट से बाहर क्या ले लिया मैंने ए माइनस एट, अपॉन में कितना आ गया फोर। अब देखो अब क्या कह रहा है, ए के संभव पूर्णांकीय मान जिनके लिए समीकरण इनके वास्तविक हल होंगे। तो अब ये बताओ मेरे को आप, एक बार मैं पॉजिटिव ले लूं और एक बार नेगेटिव ले लेता हूं, तो ए को जब मैं पॉजिटिव मान के खोल रहा हूं, है ना, इसको जब प्लस साइन ले रहा हूं मैं, तो ए को मैं क्या लेके चल रहा हूं, ए क्या है ग्रेटर देन एट है ना, ए क्या है ग्रेटर देन एट है, तो ए यदि ग्रेटर देन एट रहा होगा, है ना, क्योंकि इसमें कुछ गिवन तो है नहीं, कोई बात नहीं, अपन मान लेते हैं ए ग्रेटर देन एट है, तो क्या होगा बताओ, plus minus a minus eight, चलो एक बार प्लस साइन ले लें अपन, तो प्लस साइन लेंगे तो क्या होगा, ठीक है एक ही बात है वो तो, है ना, एक ही बात है, यदि आप माइनस में खोलोगे तब भी एक ही बात आएगी, प्लस इंटू प्लस प्लस होगा एक बार, एक बार माइनस होगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं आएगी इससे, चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो कितना हो गया बोलो, two a minus eight upon four आ जाएगा, या फिर माइनस लोगे तो कितना आ जाएगा, ए से ए कैंसिल आउट टू आ जाएगी, है ना, तो साइन की वैल्यू टू तो पॉसिबल नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ से वैल्यू आएगी जो भी आएगी, तो साइन की वैल्यू कितनी आ गई, ए माइनस फोर अपॉन में टू आ गई। अब बताओ साइन एक्स की वैल्यू ये आ रही है ए माइनस फोर अपॉन में टू, तो साइन की रेंज क्या होती है माइनस वन से प्लस वन, तो a minus four upon two की रेंज क्या हो जाएगी, माइनस वन से प्लस वन हो जाएगी। तो यहाँ से आप लिख लें, यहाँ लिख लें a minus four upon two की रेंज आ गई माइनस वन से प्लस वन, तो टू से मल्टीप्लाई कर दो तो माइनस टू से प्लस टू आ गई, कौन ए माइनस फोर, तो फोर ऐड कर दो इसमें, तो क्या आ जाएगा दो से छह आ जाएगा। तो ए की रेंज क्या आ रही है दो से छह, तो पूर्णांक मान पूछ रहा था ए की, तो संभव पूर्णांक मान क्या क्या आ जाएंगे दो से छह में तीन, चार और पांच, इसका मतलब तीन इसके पूर्णांक मान हो सकते हैं। चलें आगे, चलो अब देखो next question number one of section C. Question number one में क्या कह रहा है, नंबर ऑफ इंटीजर्स पूछ रहा है आपसे, तो देखो क्या करोगे, एक्स को बिलोंग कर रहा है जीरो से टू पाई को, तो देखो जब भी आपको दिखे ना साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर, तो क्या करना आप हमेशा यही तो काम करना ही करना है ना, sine square plus cos square का होल स्क्वायर माइनस का टू ए बी, ये काम तो आपको बिना सोचे बिना देखे करना ही करना है, क्यों, क्योंकि रेंज की बात हो रही है तो अपने सॉल्व करना ही पड़ेगा। अच्छा ये क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, तो वन माइनस कितना हो गया two sine square cos square greater than half, यहाँ पर जो एंगल है वो कितना है एक्स बाई थ्री एंगल, ठीक है ना, ध्यान रखें आप। मैंने क्या किया टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, तो ये बन गया टू साइन कॉस का whole square greater than half, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा one minus one by two, two sine A cos A क्या होता है साइन टू ए, तो ये बन जाएगा sine two x by three का whole square greater than half. Half को इधर ले आओ, साइन को उधर ले जाओ, तो सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा बताओ, यहाँ तो हाफ बचेगा और ग्रेटर देन हो जाएगा ये one by two sine square two x by three से, ठीक है। वन बाई टू से वन बाई टू कट गया, क्या बच गया बताओ, sine square two x by three less than one आ गया, वन को इधर ले आओ तो क्या बन जाएगा ये sine square two x by three minus one को वन का स्क्वायर लिख दो तो sine a square minus b square बन गया। Solution of inequality निकालना आता ही है, तो यहाँ से कुल मिला के क्या आने वाला है, sine two x by three आ जाएगा माइनस वन से प्लस वन के बीच में, और यदि ये माइनस वन से प्लस वन के बीच में आ रहा है तो अपन क्या कर लेंगे बताओ, सीधे सीधे अपने को पूछ रहा है number of integral value of x, यानी कि एक्स की कितनी इंटीग्रल वैल्यू होंगी जो इसको सेटिस्फाई करेंगी। तो एक्स की इंटीग्रल वैल्यू कौन कौन सी हो जाएंगी बताओ, जीरो से टू पाई में, टू पाई बोले तो सिक्स पॉइंट टू एट, तो क्या क्या आ जाएंगी, एक तो वन आ जाएगी, one two three four five six, इन वैल्यूज को रख के देख लो आप, बस एक्स साइन की वैल्यू प्लस माइनस वन नहीं होनी चाहिए, और वो कहां पे होती है पाई बाई टू और थ्री पाई बाई टू पर, जीरो से पाई में। तो एक्स की वैल्यू आप जब रखोगे जीरो से पाई में, जीरो से टू पाई में क्या होता है, कुल मिला के ये है सिस्टम अपना कि अपने को पता है साइन की वैल्यू प्लस माइनस वन होती है वाई एक्सिस पर, ऊपर होती है प्लस वन, नीचे होती है माइनस वन। इसका मतलब ये हो गया यदि इसमें पाई बाई टू या थ्री पाई बाई टू का मल्टीपल बन रहा है तो, तो क्या होगा, वो minus one plus one value देगा, अदरवाइज नहीं देगा। अदरवाइज वैल्यू क्या रहेगी, माइनस वन से प्लस वन के बीच में। तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू पहले रखो आप वन, तो टू अपॉन थ्री आ रहा है, two upon three, three radian पे क्या होगा वैल्यू कुछ ना कुछ किसमें आएगी बोलो, माइनस वन से प्लस वन के बीच में आएगी। ऐसी टू थ्री फोर फाइव सिक्स रख के देख लोगे आप, तो किसी पर भी वैल्यू प्लस माइनस वन नहीं आ रही, इसका मतलब क्या है माइनस वन से प्लस वन के बीच में आएगी। तो क्या होंगे अपने आंसर, सिक्स होंगे। इसका आंसर क्या आएगा, जीरो सिक्स। क्लियर होगी बात, चलें आगे। चलो number of solution of the equation tan x plus sec x equal to two in the interval this. तो एक काम करो, साइन कॉस में चेंज कर लो, sine upon cos plus one upon cos equal to two cos, ठीक है। एलसीएम ले लो तो ऊपर कितना आ गया वन प्लस साइन, कॉस को वहां ले जाओ तो टू कॉस स्क्वायर हो गया। लेकिन ध्यान रखें जब भी आप ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करें तुरंत लिखें कि कॉस की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। आगे सॉल्व कर लो इसको, वन माइनस साइन स्क्वायर लिख लो कॉस स्क्वायर को, तो कितना हो गया ये वन प्लस साइन बराबर ये, तो कितना आ जाएगा ये टू साइन स्क्वायर प्लस का साइन माइनस का वन इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से क्या आ रहा है बताओ, फैक्टराइजेशन होने के बाद two sine square plus two sine minus sine minus one, तो कितना हो जाएगा two sine minus one into sine plus one. तो दो वैल्यू जा रही है साइन की, क्या क्या आ रही है बोलो, एक तो आ रही है हाफ और एक आ रही है माइनस वन। साइन की वैल्यू जब माइनस वन होगी तो कॉस की वैल्यू क्या हो जाएगी वहां पर जीरो। आपको पता है ना cos sine plus minus one कहां पर होता है, वाई एक्सिस पर, बट वाई एक्सिस पे कॉस क्या होता है, जीरो होता है। तो ये जो माइनस वन वैल्यू है उस पर कॉस क्या आ रहा होगा, जीरो आ रहा होगा।
देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या करोगे, साइन अपॉन कॉस क्या हो गया ये, sine upon cos plus one upon cos equal to two cos. LCM ले लो, क्या आ गया, one plus sine equal to two cos square. लेकिन ध्यान रखो जब भी आप क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो तो कॉस की वैल्यू क्या लिखनी है तुरंत आपको, कॉस की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती। तो यहाँ से इसको साइन स्क्वायर में चेंज कर लो आप, तो क्या हो जाएगा two minus two sine square, यहाँ पे क्या आ गया वन प्लस साइन, तो इसको इधर लेके आओगे तो क्या हो जाएगा two sine square plus sine minus one equal to zero. यहाँ साइन की वैल्यू निकाल लो आप, तो साइन की वैल्यू निकालोगे तो साइन की एक तो वैल्यू आ रही है वन बाई टू यहाँ से, और एक आएगी माइनस वन। सॉल्व कर लें आप आराम से, है ना, फैक्टराइज करके, ठीक है ना। तो two sine minus one into क्या बन रहा है दूसरा vector, sine plus one, sine plus one से साइन माइनस वन आ गया, और टू साइन माइनस वन से क्या आ गया प्लस का हाफ। तो माइनस वन वैल्यू तो देखो पॉसिबल नहीं है, बताओ क्यों, क्योंकि साइन की वैल्यू यदि माइनस वन होगी तो पाई बाई टू या पाई बाई टू का मल्टीपल रहा होगा साइन का एंगल, तो पाई बाई टू का मल्टीपल पे कॉस क्या होगा, जीरो होगा, लेकिन वो होना नहीं चाहिए, cos not equal to zero, क्योंकि यहाँ पे क्या है वो नॉट डिफाइंड है। तो क्या है इसका मतलब साइन की वैल्यू हाफ आएगी, साइन की वैल्यू हाफ आएगी तो जीरो से टू पाई में हलों की संख्या पूछ रहा है, तो बताओ जीरो से टू पाई में कितनी बार आएगा हाफ, एक बार यहाँ पर आएगा और एक बार फाइव पाई बाई सिक्स। आगे बात समझ में, तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने होंगे इसके बेटा, टू होंगे। चलें आगे, question number three, if the product of this equal to one upon two की पावर एन। देखो क्या करेंगे, वन अपॉन टू की पावर एन देखते ही ना सबसे पहले फील आती है क्या टू साइन ए कॉस ए का फॉर्मूला तो नहीं बन रहा। तो यहाँ पर क्या आ रहा है, साइन वन डिग्री है और साइन एटी नाइन डिग्री है, तो बन तो रहा है कुछ कुछ, है ना। ये क्या हो गया, कॉस वन डिग्री बन जाएगा, तो चेंज तो हो सकता है, लेकिन बीच में मिसिंग है two degree four degree six degree. तो एक काम करते हैं पहले तो, है ना, पहले तो काम क्या करते हैं, इसमें मैंने क्या किया अपनी तरफ से ना, अपने मन से मैंने क्या किया, थोड़ा सा चेंज किया। क्या चेंज किया, इसको मैंने अपनी तरफ से कॉस, मैंने अपनी तरफ से क्या किया, cos two degree, cos four degree, cos six degree और यहाँ पर कॉस एट्टी एट डिग्री, मतलब जो इवन डिग्री है ना उनसे मैंने क्या कर दिया, कॉस कॉस लेकर ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लिया है ना। तो इससे क्या होगा, ये सीरीज लगातार बन गई आपकी, ध्यान से देखो तो dot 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 cos eighty eight degree तक, है ना, जो इवन की डिग्री है उससे मैंने ऊपर नीचे कॉस का लेके मल्टीप्लाई कर लिया ना, तो इससे क्या हो गया, सीरीज लगातार हो गई, एक साइन एक कॉस एक साइन एक कॉस चल रहा है, बट लगातार हो गई। और फायदा क्या होगा इससे, ये होगा, देखो ये कितना है साइन वन डिग्री और ये कितना है साइन एटी नाइन डिग्री, तो दोनों एंगल का सम कितना है नाइनटी डिग्री है। तो साइन एटी नाइन को लिखो आप कॉस वन डिग्री, तो साइन वन इंटू कॉस वन क्या बन जाएगा, साइन टू ए का फॉर्मूला, लेकिन उसमें टू की कमी है, तो क्या बन जाएगा ये आपका, ये बन जाएगा साइन two degree upon two. बोलो गलत तो नहीं कह रहा, सही है। अगला पेयर किसका बनेगा, कॉस टू डिग्री है यहाँ पे और यहाँ कॉस एट्टी एट है, तो कॉस एट्टी एट को आप क्या लिख दोगे, sine two degree, complementary angle में चेंज करके ninety minus two degree change करके, तो नाइनटी माइनस टू लिखोगे तो किसमें चेंज हो जाएगा, कॉस, साइन में चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पे बन जाएगा ये साइन और ये पहले से कौन है, कॉस, तो साइन ए कॉस ए क्या बन जाएगा, साइन टू ए, लेकिन टू की कमी है तो टू से डिवाइड करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा साइन फोर डिग्री हो जाएगा इस बार एंगल डबल होके, और नीचे आ जाएगा टू। अगेन बताओ क्या हो जाएगा, अब थ्री को पकड़ो तो थ्री का पेयर किसके साथ बनेगा, एट्टी सेवन के साथ, तो वहां पे क्या बन जाएगा, साइन सिक्स डिग्री बन जाएगा। अब बात आ गई होगी आपको समझ में, इस तरीके से साइन क्या बनेगा, एट डिग्री बनेगा। अब ये बताओ एट डिग्री कौन सा बना है, फोर वाला। तो अब ये बताओ जब मैं फोर्टी फोर पर जाऊंगा तो फोर्टी फोर का पेयर किसके साथ बनेगा, फोर्टी सिक्स के साथ, क्योंकि उन दोनों का सम कितना आ रहा है, नाइनटी, नाइनटी आ रहा है। तो लास्ट बीच में जाके ऐसे चलते चलते लास्ट में फोर्टी फोर आया, फोर्टी फोर का डबल कितना हो जाएगा बोलो, एट्टी एट डिग्री बन जाएगा, सही है। अपॉन में क्या आएगा टू, और लास्ट में बीच में कौन बच गया, फोर्टी फाइव डिग्री, और साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू हो चाहे कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू हो, तो ऑड, ऑड में कौन बचेगा, साइन बचेगा। तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू क्या आएगी, वन बाई रूट टू, तो उसको मैंने एज लिख दिया। और इन सबके नीचे कौन है बताओ, इन सबके नीचे वो है जिससे हमने मल्टीप्लाई और डिवाइड किया था, cos two degree, cos four degree, cos six degree, cos eight degree और कॉस एटी एट डिग्री, है ना, जिससे मैंने डिवाइड किया था वो है। अब आप ध्यान से देखो, साइन टू डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कौन है, कॉस एटी एट कट गया, साइन एटी एट का कॉस टू कट गया, साइन फोर का इससे पहले वाले से कट गया, साइन एट का, समझ गए बात को, साइन एट किससे कटेगा बोलो, ये कटेगा कॉस एटी टू से नीचे, तो सारे आपस में क्या हो गए, कैंसिल आउट हो जाएंगे, और सारे कैंसिल आउट होके बस बचेगा क्या अपने पास, two into two into two, क्या बचेगा बताओ फाइनली, वन अपॉन में टू की पावर कितनी बचेगी सोचो आप, टू फोर सिक्स एट कहां तक जा रहा है, एटी एट तक, तो चौवालीस हो गए टर्म्स, तो टू की पावर फोर्टी फोर और वन अपॉन रूट टू और था तो टू की पावर हाफ और है, तो कितना हो गया सॉल्व हो गया बताओ, पावर ऐड हो जाएगी बेस से में, तो वन अपॉन टू की पावर फोर्टी फोर एंड हाफ, इसका मतलब क्या हो गया एटी नाइन अपॉन टू हो गया। तो ये जो वैल्यू आ रही है एटी नाइन अपॉन टू आ रही है, एन की वैल्यू कितनी आ रही है एटी नाइन अपॉन टू, और ये कह रहा है कि एन क्या है यहाँ पर ए अपॉन बी है, जिनका एच सी एफ कितना है वन, तो इसका मतलब क्या हो गया ए की वैल्यू हो गई एटी नाइन और बी की वैल्यू हो गई, दोनों को प्राइम है कि नहीं है, दोनों को प्राइम है ना, दोनों का एच सी एफ वन है, तो ए और बी यहाँ पे क्या आ गया एटी नाइन और टू, क्या पूछ रहा है आपसे eighty nine plus two minus ninety, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी इसकी बताओ, वन आ जाएगी नहीं आ जाएगी, वन आ जाएगी, इसका मतलब इसका वैल्यू है ना। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है देखो, minimum value of sec square theta plus cosec square theta, theta की वैल्यू लाई कर रही है किसमें, पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री में। चलो करते हैं, तो देखो एक काम करो आप पहले इसको साइन इसमें ए एम जी एम से होते हैं मिनिमम वैल्यू वाले क्वेश्चन, तो आप इसमें क्या करो one plus tan square theta लिख लो और इसको one plus cot square theta लिख लो। अब इसका क्या बना लो आप, मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लो, तो क्या आ जाएगा tan square theta plus cot square theta plus two, कैसे वन इंटू वन टू आ जाएगा और tan square into cot square भी वन हो जाएगा, तो ये भी टू आ जाएगा, तो ये बन गया आपका होल स्क्वायर किसका, tan theta plus cot theta का। अब tan theta plus cot theta का होल स्क्वायर बन गया, तो आपको पता है इसकी वैल्यू क्या होती है ए एम जी एम से, tan theta plus cot theta की वैल्यू, सॉरी ये कॉट है ना, ठीक है, cot square theta plus two, है ना। अब लिख दूं प्यार से, tan theta plus cot theta का क्या बन गया, ये होल स्क्वायर बन गया, ठीक है। अब बताओ tan theta plus cot theta की, अब इसकी निकालनी है मेरे को मिनिमम वैल्यू। अब टेन और कॉट पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री में दोनों कैसे हैं, पॉजिटिव है, तो क्या लगा दूं मैं, ए एम जी एम, तो tan theta plus cot theta upon two greater than equal to क्या होगा बताओ, under root of tan theta into cot theta, ठीक है। तो क्या करें अपन इसको सॉल्व कर लें, तो ये तो वन हो गया, वन इंटू टू टू आ गया, तो tan theta plus cot theta की वैल्यू क्या आ रही है, टू आ रही है मिनिमम, तो tan theta plus cot theta की वैल्यू टू आ रही है मिनिमम, तो टू का स्क्वायर फोर, तो मिनिमम वैल्यू क्या आएगी इसकी, मतलब इसका चार आएगी। चलें आगे, चलो क्वेश्चन नंबर फाइव, एकदम आसान सा क्वेश्चन है बिल्कुल। The value of sine square pi by eighteen plus sine square pi by nine plus sine square seven pi by eighteen plus sine square four pi by nine. एक काम करें आप इसको एंगल में चेंज कर लेना डिग्री में, तो ये कितना हो जाएगा, साइन स्क्वायर दस डिग्री प्लस साइन स्क्वायर नौ दूनी अठारह, बीस डिग्री प्लस साइन स्क्वायर सत्तर डिग्री, और ये हो गया प्लस साइन स्क्वायर कितना बोलो कितना हो जाएगा, दो चौक आठ, यानी कि एटी डिग्री, ठीक है। अब देखो जब भी एंगल गंदे गंदे सारे हो ना जिनकी वैल्यू आपको नहीं पता, तो सिंपल सा तरीका क्या होता है, आप सप्लीमेंट्री और कॉम्प्लीमेंट्री के पेयर ढूंढे, तो इन दोनों के पेयर बन गए, टेन का एट्टी का और टू का ट्वेंटी का और सेवेंटी का, तो ये क्या बन जाएगा, इसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होगा, कॉस टेन डिग्री, तो कॉस स्क्वायर टेन बन गया, और ये क्या बन गया, कॉस स्क्वायर ट्वेंटी डिग्री बन गया, और ये पहले से कौन है, साइन स्क्वायर ट्वेंटी डिग्री, और ये क्या है, साइन स्क्वायर टेन डिग्री। तो देखो क्या हो जाएगा, sine square A plus cos square A कितना हो गया one, again sine square A plus cos square कितना हो गया वन, तो वन प्लस वन कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, तो इसका आंसर क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है। तो ये था आपका पांचवा क्वेश्चन। चलो चलो तो ठीक है, तो ये आपका सॉल्यूशन था बेटा, इसको अच्छे से कर लें, कोई डाउट है तो ऐप पर भेज सकते हैं। Thank you.